स्वागत है आप सभी का Competition Community के यूट्यूब चैनल पे। हम लोग इतिहास में आज कनिष्क के ऊपर बात करेंगे। कनिष्क के ऊपर में सबसे पहले एक बात हम आपको बता दें कि जो कनिष्क है वो कुषाण वंश का है। ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है और बच्चे जो है ना यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं, तो मैं चाहता हूँ कि आप कंफ्यूज ना हो। कनिष्क कुषाण वंश का है और कुषाण वंश का सबसे प्रतापी शासक है और एग्जाम में आपके कनिष्क से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो हम कनिष्क के बारे में ही बात करेंगे, इस बात को भी आप ध्यान में रखेंगे। तो हम लोग कनिष्क के बारे में बात करते हैं। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, <clears throat> बोर्ड पे हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ मिलेगा आपको और पीपीटी भी आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ मिलेगा, ये बात भी आप ध्यान में रखिएगा। और दूसरी बात जो मैं आपको बता दूं वो ये कि कोई भी एग्जामिनेशन का आप तैयारी करते हो, चाहे आप एसएससी के लिए करते हो, चाहे आप रेलवे के लिए करते हो, कोई स्टेट एग्जामिनेशन के लिए करते हो, चाहे स्टेट पीएससी हो, चाहे स्टेट लेवल का कोई भी एग्जामिनेशन हो, स्टेट एसएससी, स्टेट व्यापम वगैरह जो अलग अलग स्टेटों में चलता है, आपको ये रेलिवेंट टॉपिक है, वहाँ से एग्जाम के क्वेश्चन आपको पूछेंगे या पूछा गया है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लगाइए, जैसा कि मैं हमेशा कहता हूं, आगे भी कहता रहूंगा, हमेशा बोलता रहूंगा, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर एक ऐसा हथियार है, इसको ब्रह्मास्त्र समझ लो, जो कि एक बार आपने उसको अगर अपना बना लिया उस उस प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को, तो फिर आपको आगे के जितने भी एग्जामिनेशन और एग्जाम का क्वेश्चन आपको आसान लगने लगा लगने लगेगा। तो आप हमारे साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी सॉल्व करते हुए रहिएगा, जब जिस टॉपिक को हम पढ़ा दें उस टॉपिक से, ठीक है। अगर कुछ ऐसा क्वेश्चन एक्स्ट्रा मिल जाए जो कि आपको लग रहा है कि मैंने नहीं बताया है या ये कुछ अलग है, तो आप अपने नोट्स में उसको एड ऑन कर दीजिएगा। ये एक बेहतर तरीका होता है अपने नोट्स को बनाने का, तो ये बात भी आप अच्छे तरीके से समझिएगा। चलिए ठीक है, हम लोग कनिष्क के ऊपर बात करते हैं। देखिए कनिष्क जो था वो कुषाण डायनेस्टी का था, जो बात हम लोगों ने पहले किया कि कुषाण डायनेस्टी का था। यहाँ पे देखिए कुषाण डायनेस्टी का, और ये कुषाण डायनेस्टी चीन में, चीन के डायनेस्टी है, चीन से बिलोंग करता है, जो वहाँ पर योची या तोखारी जनजाति का था। कभी कभी एग्जाम में ये तोखारी या यूची जनजाति जो है ना पूछ लिया गया है, लेकिन बहुत कम बार पूछा है, बहुत कम बार, लेकिन फिर भी एग्जाम्पल है और इम्पॉर्टेंट भी है, तो आ, हमने इसको बता दिया है। तो यूची या तोखारी जनजाति के है, और इस जनजाति के में बहुत सारे शाखाएं थी, उन सभी शाखाओं में सबसे इंपॉर्टेंट कुषाण शाखा था, और जो कि भारत में आया, ये भी बात आप ध्यान रखिएगा, जो कि भारत में आया। और भारत में इसे लेकर के आने वाले थे कुजल कडफिसस, यहाँ पे लिखा हो कुजल कडफिसस, ठीक है। भारत में इस वंश को कौन लेकर आया? कुजल कडफिसस भारत में इस वंश को लेकर के आया। और इस वंश का सबसे प्रमुख शासक, जैसा कि हमने पहले चर्चा किया, कौन था? कुषाण था, या सॉरी कनिष्क था।
इस वंश का सबसे प्रमुख शासक। तो एक बात ध्यान रखिएगा, जो कुषाण डायनेस्टी के जो संस्थापक थे वो कुजल कडफिसस था और इस वंश के प्रतापी शासक थे कनिष्क। ये बातें आप अच्छे तरीके से ध्यान में रखेंगे अपने पॉइंट में। यहाँ पे एक और बात बता दूं, जो कनिष्क के बारे में हम बहुत सारी बातें आपसे यहाँ पे करने वाले हैं। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कनिष्क बहुत इंपॉर्टेंट है। और कनिष्क को मैं बता दूं कि जो अफगानिस्तान वाले जो लोग हैं वो कनिष्क को अपना हीरो समझते हैं, इस बात को समझिएगा। और हमने कनिष्क को भुला दिया, जबकि कनिष्क का बहुत बड़ा एरिया हमारे हिंदुस्तान में था। अफगानिस्तान और पाकिस्तान, वर्तमान के पाकिस्तान का एरिया भी कनिष्क का एरिया था, क्योंकि उनकी राजधानी आप देखेंगे तो पेशावर राजधानी है, जो पुरुषपुर के नाम से जाना जाता था। चलिए वहीं से शुरू करते हैं। कनिष्क गद्दी पे बैठता है 78 ईस्वी में, 78 ईस्वी में। 78 ईस्वी इसलिए इंपॉर्टेंट है, 78 ईस्वी, अब यहाँ पे ईस्वी में आ गया बेटा, ईसा पूर्व नहीं है, ईस्वी है। तो 78 ईस्वी इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें यहाँ पे शक संवत की शुरुआत हुई थी। शक संवत, ये बात हालांकि मैंने लिखा है, फिर भी शक संवत की शुरुआत हुई थी 78 ईस्वी, ठीक है। चलिए हो गया। उसके बाद यहाँ पे एक और मैं बता दूं कि 57 ईस्वी पूर्व, यहाँ पे ईस्वी पूर्व लगा दूंगा मैं, पूर्व, ईस्वी पूर्व, ठीक है। 57 ईस्वी पूर्व विक्रम संवत की शुरुआत हुई थी, विक्रम संवत, विक्रम संवत, ठीक है, ये विक्रम है बेटा, विक्रम संवत की शुरुआत हुई थी। विक्रमादित्य ने इस संवत की शुरुआत किया था। किसने किया था? विक्रमादित्य ने। तो इस बात को अच्छे तरीके से ध्यान में रखेंगे। और जरा कैलकुलेशन भी मैं आपको थोड़ा थोड़ा सिखाऊं कुछ ऐसा, बड़ा ही मजेदार है, आप इसको थोड़ा सा समझिए। देखिए, अगर विक्रम संवत यहां पे लिख दूं मैं, अगर विक्रम संवत की बात करें यहाँ पे, विक्रम संवत की, तो ये हुआ था 57, कहीं कहीं 58 आ, आ, भी लिखा जाएगा तो कोई दिक्कत नहीं, आप उसको परेशान नहीं होंगे। और अगर शक संवत की बात करें, शक संवत की, तो इसकी शुरुआत हुई थी कब? 78 एडी। तो ये बीसी है और ये एडी है। अब हमें ये बताइए कि दोनों के बीच में कितने वर्ष का अंतर है, और चूंकि एग्जाम का ये क्वेश्चन पूछ लिया गया है, दोनों के बीच कितने वर्ष का अंतर है। तो जब भी मैं ऑफलाइन क्लासेस में ऐसा पूछता था तो बच्चे 78 से 57 घटा देते थे और बोलते थे 8 में से 7 गया सर 1 और 7 में 2, 21 वर्ष का अंतर है। गलत, इस दोनों के बीच में दोनों को जोड़ देंगे, 8 7 15 और 7 5 12 1 13, 135 वर्ष का अंतर है दोनों के बीच में। कैसे, अगर इसको समझेंगे मैं आपको बताता हूं। तो देखो बीसी का मतलब क्या होता है, यहाँ पे देखो जीरो है, ठीक है, तो यहाँ पे देखो 57 है ये, और ये यहाँ पे क्या है 78 है, और ये प्लस में है और ये माइनस में है। तो कैसे होगा देखो 57, 56, 55, 54, 53, 52, 51 डॉट डॉट एक पे पहुंच गया, दो तीन चार सेवेंटी एट, तो इसमें क्या होगा, इस दोनों को हम जोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, 135 वर्ष। बड़ा सिंपल है, बहुत सिंपल है। ये लाइन चार्ट जो है ना, आपने बचपन में पढ़ा होगा कि किस तरीके से ये माइनस में और ये प्लस में हो तो दोनों आपस में क्या होता है, जुड़ जाता है। यहाँ पे ये मैथ का माइनस प्लस नहीं है, ये दरअसल टाइम का है। फिफ्टी सेवन फिफ्टी घटते जाएगा, 78 तक पहुंचना है तो साल है ना, बढ़ते चला जाएगा तो 135। ठीक है, चलिए उसके बाद ये दोनों में ये बात समझ में आ गया। और ये क्वेश्चन एग्जाम का है, कई बार पूछा है, ये ये भी क्वेश्चन एग्जाम का है, कई बार पूछा है, ये भी क्वेश्चन एग्जाम का है, कई बार पूछा है, ये भी क्वेश्चन एग्जाम का है, कई बार पूछा है, और ये भी क्वेश्चन एग्जाम का है, कई बार पूछा है। अब आप बोलेंगे सर सब में लगा दिए, तो सब में अलग अलग तरीके से क्वेश्चन पूछा है। कैसे पूछा है? विक्रम संवत की शुरुआत कब हुई, एग्जाम का क्वेश्चन। 57 बीसी में कौन से संवत की शुरुआत हुई, विक्रम संवत। शक संवत की शुरुआत हुई कब हुई, 78 एडी ईस्वी में। शक संवत की शुरुआत कब हुआ, तो शक संवत की शुरुआत, सॉरी 78 एडी में कौन सा संवत चला, तो शक संवत चला। विक्रम संवत को शुरुआत किसने किया था, जरा मैं इसको छोटा कर दूं और उधर लेके चलूं, ठीक है। विक्रम संवत की शुरुआत किसने किया था, विक्रमादित्य ने। विक्रमादित्य ने विक्रम संवत की शुरुआत किया था, यह बात आप समझ लीजिए। शक संवत की शुरुआत किसने किया था, कनिष्क ने। कनिष्क ने शक संवत की शुरुआत किया था, यह बात आप समझ लीजिए। यह बात समझ में आ गया ना। अब मैं थोड़ा सा एक और पॉइंट यहाँ पे आपसे करता हूं, ठीक है। इसको मैं मिटाता हूं, ठीक है, इसको मैं मिटाता हूं, इसको थोड़ा सा समझ लीजिए। <clears throat> चलिए, अगर मैं इसको मिटा दिया हूं और मैं आपको कुछ छोटा सा बात और बता दूं। एक है जो अभी का कैलेंडर है, जो हमारा आज का कैलेंडर है, वो अभी कौन सा चल रहा है, 2022 चल रहा है, 2022। और इस कैलेंडर का नाम क्या है, तो इस कैलेंडर का नाम है Gregorian calendar, Gregorian calendar, Gregorian या जॉर्जियन, ग्रिगेरियन या जॉर्जियन कैलेंडर, ठीक है, ग्रिगेरियन कैलेंडर, ठीक है, इसका नाम है। और ये भी एग्जाम का क्वेश्चन है कि हमारा जो जो कैलेंडर हम यूज करते हैं, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर वाला, वो कैलेंडर का नाम क्या है, तो ग्रिगेरियन कैलेंडर। ये हो गया, चलो ये हो गया। यहाँ पे मैं छोटा करूँ, थोड़ा सा आगे बढ़ूं, उधर लेके चलता हूँ, ठीक है। इसका क्या है, ग्रिगेरियन कैलेंडर इसका नाम है। अब यहाँ पे पॉइंट है, अच्छा एक चीज और, भारत सरकार ने शक संवत को अडॉप्ट किया, ये भी क्वेश्चन एग्जाम का है कि इंडियन गवर्नमेंट, भारत सरकार लिख देता हूं हिंदी में, इंग्लिश वाले बच्चे बिल्कुल परेशान नहीं होंगे, कोई ऐसा हिंदी का शब्द नहीं जो आपको परेशान कर रहा हो, ठीक है। भारत सरकार ने इसे अपनाया, किसे अपनाया, किसे अपनाया, शक संवत को अपनाया। मैं इसको थोड़ा सा ऐसे कर दूं, ठीक है, इसे अपनाया, किसे अपनाया, शक संवत को अपनाया, ठीक है। चलो अब हम देखते हैं ग्रेगोरियन कैलेंडर, और ये है 2022। तो हमें यह पता लगाना है कि वर्तमान में अकॉर्डिंग टू शक संवत, यानी कि मैं शक संवत के हिसाब से बताऊं तो अभी कौन सा साल चल रहा है और विक्रम संवत के हिसाब से अभी कौन सा साल चल रहा है। शक संवत के हिसाब से कौन सा साल चल रहा है और विक्रम संवत के हिसाब से कौन सा साल चल रहा है, ये बात आप हमें बताएंगे ए, आ, कमेंट करके, ठीक है। कमेंट में बताएंगे, कमेंट में बताएंगे आप हमें, सब के सब कमेंट करेगा, सब के सब, ये आपके लिए है। गलती होगा उसको मैं सही करूंगा, ठीक है। मैंने बता दिया तरीका कैसे होगा, ठीक है। तो मैं फिर से बताऊं क्वेश्चन कि अभी 2022 चल रहा है तो शक संवत के हिसाब से कौन सा साल है और विक्रम संवत के हिसाब से कौन सा साल है, ठीक है। Which year, which year according to Shaka Samvat and which year according to Vikram Samvat. बस ये क्वेश्चन का जवाब आप हमें बता दीजिए, अब हम आगे बढ़ जाते हैं। तो ये एग्जाम का क्वेश्चन आप ध्यान में रखिएगा, हमारा ये ग्रेगोरियन कैलेंडर है और जो हमारा हिंदी वाला कैलेंडर है वो कब से शुरू होता है, तो चैत महीना से शुरू चैत महीना शुरू होता है और चैत, बैसाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, सावन, भादो, आश्विन, कार्तिक, अगहन, पूस, माघ, फागुन, ये बारह महीना होता है हमारा, ठीक है। चैत, बैसाख, जेठ, आषाढ़, सावन, भादो, आश्विन, कार्तिक, अगहन, पूस, माघ, फागुन, ये बारह महीना हमारा हिंदी का है जो लगभग मार्च वगैरह से शुरू हो जाता है। जो होली है ना, वो होली का जो पहला दिन होता है ना, वो हमारा चैत महीना का पहला दिन होता है, वहाँ से हमारा हिंदी का कैलेंडर शुरू हो जाता है, यानी कि हम चैत बैसाख वाला कैलेंडर शुरू हो जाता है। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग, यहाँ पे टाइम बहुत बिता लिए हम, अब हम आगे बढ़ते हैं। विक्रम संवत और शक संवत कर लिए, दो कैलेंडर हो गया, तीसरा ग्रेगोरियन कैलेंडर, चौथा जो एक कैलेंडर हमारे पास में है गुप्ता कैलेंडर, वो 320 एडी में, कहीं कहीं 319 एडी है। देखो कहीं कहीं 57 को 58 भी लिखा हुआ मिल जाएगा तो आप परेशान नहीं होंगे। और गुप्ता कैलेंडर को भी आगे हम देख लेंगे, ठीक है। चलो तो कनिष्क 78 एडी से 102 ईस्वी में यहाँ पे शासन करता है, बहुत महान शासक है कनिष्क, इस बात को ध्यान रखिएगा। राजधानी इसका है पुरुषपुर, जो कि वर्तमान में पेशावर है। राजधानी कहाँ है? पुरुषपुर, जो वर्तमान में पेशावर है। यही क्वेश्चन एग्जाम में पूछा है कई बारी, तो इस बात को ध्यान में रखिएगा। मथुरा क्वेश्चन एग्जाम में नहीं पूछा है, तो इस बात को भी आप ध्यान में रखेंगे कि पुरुषपुर या पेशावर इसकी क्या है, राजधानी है। चलिए ठीक है, अगला पॉइंट शक संवत के लेकर के बहुत सारी बातें हम लोगों ने कर लिया है, तो अब इसको हम बात नहीं करेंगे। अब कनिष्क को लेकर के एक पॉइंट क्या है वो हम आपको बताते हैं कि कनिष्क को द्वितीय अशोक कहा जाता है, सेकेंड अशोक। कनिष्क को क्या कहा जाता है? सेकेंड अशोक कहा जाता है, द्वितीय अशोक कहा जाता है कनिष्क को, सेकेंड अशोक। किस लिए सेकेंड अशोक कहा जाता है? क्योंकि बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार में बहुत योगदान दिया था इसे। यहाँ पे लिखा ना सेकेंड अशोक, तो बौद्ध धर्म के। अब पॉइंट ये है कि कौन से बौद्ध धर्म का कनिष्क अनुयायी था, तो महायान शाखा का अनुयायी था। और आप अगर आ, क्या बोलते हैं, अशोक के बारे में बात करें तो अशोक हीनयान शाखा का अनुयायी था, हीनयान, हीनयान शाखा का अनुयायी था। जबकि कनिष्क के बारे में अगर हम बात करें तो ये महायान शाखा का अनुयायी था, जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है। और ये एग्जाम का क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि कनिष्क जो है ना बौद्ध धर्म के लिए उतना ही काम किया या आ, जितना कि अशोक ने किया था। हालांकि अशोक एक महान के दर्जे में है, कनिष्क को महान नहीं कहते हैं, लेकिन कनिष्क भी जो है ना अपने हिसाब से बहुत बड़े शासक के रूप में जाना जाता है हमारे यहाँ। और अफगानिस्तान में तो खैर कनिष्क को मतलब एक एक बेहतरीन शासक के रूप में गिनती किया जाता है, ठीक है। और मुझे अटल बिहारी वाजपेयी जी का एक स्पीच याद आता है कि वो कनिष्क को अपना मानते हैं अफगानिस्तान वाले, लेकिन गोरी को अपना नहीं मानते। गोरी के ऊपर वहाँ पे कोई मोन्यूमेंट नहीं है, और जबकि गोरी भारत में आया और किस तरीके से आक्रमण हुआ और ये वो कहानी पूरा चल रहा है। तो अब एक बार अटल बिहारी वाजपेयी जी वहाँ गए थे और वहाँ के जो मैनेजमेंट है यानी कि जो गवर्नमेंट है उससे कहा था कि हमें गोरी या फिर जो भी वहाँ से आए हैं उनके बारे में हमें देखना है, मोन्यूमेंट देखना है, उनके स्थल देखना है। तो उस वहाँ पे कुछ नहीं है, उसके बारे में कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, लेकिन कनिष्क के बारे में बहुत कुछ है वहाँ पे। तो आप समझिए कि कितना डेवलप है अपने संस्कृति को लेकर के वो लोग, ठीक है। और हम लोग खैर चलिए हम लोग भी डेवलप हो जाएंगे। चलिए अब हम लोग बात करें तो कनिष्क के बारे में आगे बात करते हैं कि इसने उत्तरी एशिया, चीन और मध्य एशिया में बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार किया। ये आप जानते हैं और मैंने पहले ही बताया, उत्तरी एशिया का मतलब होता है जो हमारे ऊपर के तजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, चूंकि ये मध्य एशिया का पार्ट है। उत्तरी एशिया में <clears throat> जो हम लोग मिडिल ईस्ट की पार्ट है या साउथ एशिया का हम लोग पार्ट है, भारत या फिर चले जाइए क्या बोलते हैं बौद्ध धर्म के प्रचार चीन चले जाइए, तो ये सब जो है ना जगह है वहाँ पे बहुत ज़्यादा बौद्ध धर्म का प्रचार किया गया था। कजाकिस्तान वगैरह में भी बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार किए गए थे। तो ये बात आप ध्यान में रखेंगे कि हमारे भारत के आसपास के जितने भी कंट्री है वर्ल्ड में, वर्ल्ड के मैप के हिसाब से उसको एक बार ध्यान में रखेंगे तो ये चीज़ आपको समझ में आएगा। चलिए अब कनिष्क ने क्या किया था, फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल का आयोजन करवाया था। और ये बात हमने भगवान बुद्ध को पढ़ाते हुए पढ़ाया था कि फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल का आयोजन किसने किया था, तो कनिष्क ने। कहाँ करवाया था, कुंडलवन कश्मीर में। अध्यक्ष कौन थे, वसुमित्र। उपाध्यक्ष कौन थे, अश्वघोष। ये सारा बात हमने बताया। अश्वघोष का एक किताब है बुद्ध चरित्र, ये भी बात हमने आपको बताया था। तो ये सारा बात एग्जाम के क्वेश्चन है और यहाँ पे आपके लिए क्या हो रहा है, रिविजन हो रहा है, इस बात को समझिएगा। यानी फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल। अब यहाँ पे अगर मैं आपको थोड़ा सा रिवीजन कराऊं तो इस बात को ध्यान रखिएगा कि फर्स्ट जो बुद्धिस्ट काउंसिल हुआ था वो कहाँ हुआ था, राजगृह में हुआ था। किसने करवाया था, अजातशत्रु। सेकेंड जो बुद्धिस्ट काउंसिल हुआ था वो कहाँ हुआ था, वैशाली में हुआ था। किसने करवाया था, काला अशोक। थर्ड जो बुद्धिस्ट काउंसिल हुआ था वो कहाँ हुआ था, तीसरा पाटलिपुत्र में हुआ था। किसने करवाया था, अशोक। फोर्थ जो बुद्धिस्ट काउंसिल हुआ वो कहाँ हुआ था, कश्मीर कुंडलवन। किसने करवाया था, कनिष्क।
ठीक है, तो ये बात हमने आपको बताया, ठीक है ना। चलिए अब कनिष्क के बारे में आगे और भी बातें बताते हैं हम आपको। देखिए ये इंग्लिश में लिखा हुआ, वो इधर हिंदी में लिखा हुआ था, तो आप लोग परेशान नहीं होंगे, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, लिख लीजिए, मैंने समझाने का काम आपको हिंदी में ही कर दिया तो कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे हम देखते हैं कि कनिष्क के समय में यानी कुषाण डायनेस्टी के समय में जो कला और साहित्य के डेवलपमेंट हुए उसके ऊपर में थोड़ा सा हम बात करते हैं। देखिए कला और साहित्य के दरबार में क्या डेवलपमेंट, सॉरी कला और साहित्य के बारे में क्या डेवलपमेंट हुआ वो देखते हैं कि कनिष्क के दरबार में, यहाँ पे देखिए कनिष्क के दरबार में पार्स वसुमित्र जो अध्यक्ष थे फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल का, आशुघोष जो उपाध्यक्ष थे जिसकी किताब का नाम है बुद्ध चरित्र, चरक जो कि महान आ, क्या थे, चरक संहिता इनके किताब का नाम है, और वैद्य थे, ये बात हमने आपको बताया वैद्य के बारे में पहले के वीडियो में कि प्रमुख जो वैद्य थे उनके बारे में हमने बताया था, विद्वान रहते थे। कौन कौन से प्रमुख वैद्य थे ये बात हम आपको पहले बताए थे, जरा आप कमेंट में बताएं, कमेंट में बताएं आ, किस इंपॉर्टेंट किसका डॉक्टर, डॉक्टर्स नेम बताइए आप हमें, ठीक है, डॉक्टर्स का नाम बताइए आप हमें कमेंट में, ठीक है, कि कौन कौन डॉक्टर थे प्राचीन भारत में। मैंने सब बता दिया आपको, एक बार बताइए आप हमें, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इस समय स्थापत्य कला में बड़ा डेवलपमेंट हुआ और उसमें सबसे इंपॉर्टेंट था मथुरा शैली और गंधार शैली। ये मथुरा शैली और गंधार शैली का जो डेवलपमेंट हुआ, ये एग्जाम का क्वेश्चन पता नहीं कितने बार पूछा है जिसका कोई हिसाब नहीं है। मथुरा शैली भारतीय शैली है। मथुरा शैली क्या है? भारतीय शैली है। ये भी बात मैं आपको बता दूं कि मथुरा शैली हमारा भारतीय शैली है, लेकिन जो गंधार शैली है, ठीक है, यहाँ पे लिख दूं मथुरा शैली, ये पूरा का पूरा क्या है? भारतीय शैली है, पूरा का पूरा भारतीय शैली है, भारतीय शैली है। लेकिन जब गांधार शैली की बात करते हैं, गांधार शैली जिसे एग्जाम में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं, इसको हम इंडो ग्रीक शैली कहते हैं, इंडो ग्रीक शैली कहते हैं, इंडो ग्रीक शैली, या इसको ग्रीको रोमन शैली कहते हैं, ग्रीको रोमन शैली कहते हैं इसको, इंडो ग्रीक शैली या ग्रीको रोमन शैली भी कहते हैं। और ये एग्जाम में क्वेश्चन कई बार पूछा है, वीवीआई है, बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब एमवीवीआई है, मतलब कि समझ लो कि कैसा वाला वीवीआई है, ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है गांधार शैली और मथुरा शैली। और इसका डेवलपमेंट किसके समय में हुआ था? कनिष्क के समय में हुआ था। और एक बात और बता दें कि अमरावती कला, जो कि आगे हम बात कर लेंगे, वो सातवाहनों के समय डेवलप हुआ था, तो ये भी एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है अमरावती कला भी। लेकिन गांधार और मथुरा से सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं, previous year question paper solve कीजिए। अगर आपके एग्जाम के क्वेश्चन ना सॉल्व करें तो मैं यही हूँ, आपको ध्यान में रखना होगा, एकदम क्वेश्चन पूछते और एकदम सॉल्व होगा एग्जाम का, कहीं नहीं जाएगा एग्जाम का क्वेश्चन, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अब आगे हम लोग बात करते हैं, जैसा कि हमने कहा कि गांधार कला को हिंद यूनानी और ग्रीको बौद्ध या ग्रीको रोमन शैली भी कहते हैं, ग्रीको रोमन शैली भी कहते हैं। चलिए ठीक है, अश्वघोष के बारे में जैसा कि हमने बताया कि इनके दरबारी कवि थे, उनके किताब का नाम क्या है? बुद्ध चरित्र। ये बात ध्यान रखिएगा, बुद्ध चरित्र और शारदानंद, ये अश्वघोष की किताब का नाम है। एग्जाम में क्वेश्चन कई बार पूछा है, बहुत इंपॉर्टेंट है, वीवीआई है। अश्वघोष का बुद्ध चरित्र वीवीआई है। उसके बाद चरक भी इनके दरबार में थे और चरक की किताब का नाम है चरक संहिता। और ये क्या थे? डॉक्टर थे। चरक क्या थे? डॉक्टर थे। मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा है कि जो भी प्राचीन भारत के डॉक्टर थे उनका नाम आप कमेंट में बताइए, क्योंकि आपको मैं पहले बता चुका हूं। चलिए ठीक है, और कौन किसके दरबार में थे ये भी बात बता दीजिएगा। उसके बाद महाभि-, महाभिवास के रचनाकार कौन थे? वसुमित्र। इसे बौद्ध धर्म का विश्वकोश कहा जाता है। देखो कितना इंपॉर्टेंट है, एक को कहा जाता है बौद्ध धर्म का रामायण और एक को कहा जाता है बौद्ध धर्म का विश्वघोष। तो वसुमित्र का जो महाभिवास है, महाभिवास है वसुमित्र का, उसे बौद्ध धर्म का महाकोश कहा जाता है। और जबकि अश्वघोष का बुद्ध चरित्र है, इसे बौद्ध धर्म का रामायण कहा जाता है, रामायण। ठीक है ना, पॉइंट समझ में आ गया। चलिए <coughs> आगे बढ़ते हैं, व्यापार और वाणिज्य। यहाँ पे एक बात ध्यान में रखिएगा कि जो सिल्क रूट था, आपको शायद ध्यान होगा सिल्क रूट के बारे में, तो मैं आपको थोड़ा सा सिल्क रूट के बारे में बता दूं। और ये सिल्क रूट कनिष्क के आ, क्या बोलते हैं, साम्राज्य से होकर गुजरती थी। देखिए यहाँ पे चाइना है, मान के चलो ये चाइना है, ठीक है, ये चाइना है, और चाइना से सिल्क रूट गुजरती थी, चाइना से, ठीक है, चाइना से सिल्क रूट गुजरती थी और कहाँ तक जाती थी? ये जाती थी यूरोप तक, यूरोप तक। कहाँ तक जाती थी? यूरोप तक। और किस रास्ते से होकर के जाती थी? तो देखो यहाँ पे चाइना के ठीक बगल में हमारा यह कहाँ क्या है, कश्मीर है, ठीक है, ये बगल में कश्मीर है, है ना। और ऊपर में आप जानते हैं पामीर का पठार है, ये भी बात आप जानते हैं, ठीक है। या यहाँ पे कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, ताजिकिस्तान, है ना, ये सारे कंट्रीज हैं, है ना। और ये नी-, नीचे भारत है, आप देख रहे हैं, और ये भारत का कश्मीर है। तो ये जो सिल्क रूट है ये चाइना से निकल करके यूरोप तक, मध्य एशिया तक जाती थी, ठीक है ना। और ये कश्मीर के रास्ते से जाती थी, जो आज का ये पाकिस्तान है, यहाँ पे पाकिस्तान है, ठीक है, ये, ये इलाका, और ये भारत का इलाका है। तो ये जो सिल्क रूट है ये कनिष्क के साम्राज्य से होकर जाती थी, कनिष्क के साम्राज्य से, कनिष्क के साम्राज्य से होकर जाती थी। और इससे कनिष्क को बहुत ज़्यादा फायदा होता था, टैक्स के रूप में पैसे आते थे, क्योंकि सिल्क रूट जो था ना ये एक व्यापार का रास्ता था, इसको व्यापारिक रास्ता कहा जाता था, व्यापारिक, व्यापारिक रास्ता कहा जाता था, व्यापार का रास्ता कहने के लिए तो सिल्क रूट था, क्योंकि चाइना में आप जानते हैं सबसे पहले सिल्क का, सबसे पहले सिल्क कहाँ? चाइना में, सबसे पहले सिल्क चाइना में, ठीक है, वहां पे डेवलप होता है। और सिल्क एक ऐसा महंगा कपड़ा था जो पूरे दुनिया में इसको, इसको क्या आ, मांगा जाता था, इसकी पूरी दुनिया में इसकी मांग थी, ये बात भी आप जानते हैं। तो पॉइंट यहाँ पर यह है कि सिल्क लेकर के व्यापारी यूरोप तक जाते थे, भारत में भी बेचते थे, लेकिन सिर्फ सिल्क ही नहीं बेचते थे, सिल्क के साथ दूसरे तीसरे भी जो क्या बोलते हैं ऑब्जेक्ट है उसका व्यापार होता था, दूसरे तीसरे भी जो पॉइंट्स है उसके ऊपर व्यापार होता था। ये भी बात आप अच्छे तरीके से समझिए, बात को समझने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे पॉइंट क्या है कि ये एक स्पेशली व्यापार का रास्ता था और चाइना इस रास्ता को फिर से खोला है, फिर से इस चाइना इस रास्ता को one route one belt one route के नाम से, ओ बी ओ आर के नाम से जो है ना इसको शुरुआत किया है एक बार फिर से, जो भारत के कहाँ कश्मीर से ही होकर के निकलती है। ये बात भी आप अच्छे तरीके से समझिएगा, ठीक है ना। चलिए तो आगे बढ़ते हैं हम लोग। <clears throat> सिल्क रूट के बारे में बात कर लिए और ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम क्वेश्चन बनता है कि सिल्क रूट कहाँ से गुजरती थी, तो कनिष्क के साम्राज्य से होकर के गुजरती थी, जो कर संग्रह को बढ़ावा दिया, नए नए राज्यों यानी कि नए नए नगर को बसाने में योगदान दिया, नगरों के समृद्धि में योगदान दिया, ठीक है। तो ये रा, राजा की समृद्धि में योगदान दिया, तो ये बात भी आप ध्यान में रखिएगा। चलो ठीक है, तो यहाँ पे हमने कनिष्क के बारे में बात किया, ये इंग्लिश में लिखा हुआ है, ये बात आप समझ लीजिए। चलिए हम लोग अब सातवाहनों के बारे में बात करते हैं। हमने इससे पहले कनिष्क के बारे में बात किया था, अब हम सातवाहन डायनेस्टी यानी सातवाहन वंश के बारे में बात करेंगे। यहाँ पर देखिए ये सातवाहनों का एरिया है जो आपको दिखाई दे रहा होगा नीला कलर से, ये सातवाहनों का एरिया है, आप यहाँ पे दिखा दिखाई दिख रहा होगा आपको, ठीक है। दरअसल क्या है कि सातवाहन जब अपने आ, क्या बोलते हैं उत्कर्ष पे था, तो ये महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, जो वर्तमान में महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना का इलाका है, वो सातवाहनों का इलाका हुआ करता था, सातवाहनों का। सातवाहन एग्जाम इंपॉर्टेंट से, एग्जाम के पॉइंट से दो तीन तरीके से इंपॉर्टेंट है। किस लिए दो तीन तरीके से इंपॉर्टेंट है? क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं सिक्कों के बारे में, और यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं वहाँ के एक दो राजा के बारे में जो कि सातकर्णी वगैरह बहुत इंपॉर्टेंट है वो। और दूसरा जो सबसे एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है कि सब, सबसे पहले भूमिदान की प्रथा सातवाहनों ने चलाया था, तो ये भी एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है। तो इसलिए सातवाहन क्या है, इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो सातवाहनों का एरिया देख लीजिए भारत में कहाँ स्थित है, ये बात अब समझ में आ गया। और हम आपको आगे लेकर के चलते हैं सातवाहनों के बारे में। देखिए जब मौर्य डायनेस्टी समाप्त होता है, मौर्य डायनेस्टी का विघटन होता है या उसका पतन होता है, तो क्या होता है कि इससे पहले यानी कि मौर्य डायनेस्टी के विघटन के बाद कनिष्क नॉर्थ में उभर के आता है और लगभग नॉर्थ इंडिया को कनिष्क अपने अपने साम्राज्य के में के अंदर रखता है। जानते हैं कि मथुरा तक यानी कि यूपी तक लगभग कनिष्क पहुंच जाता है। लेकिन मध्य भारत में और दक्षिण भारत में सातवाहन जैसे साम्राज्य उभर के आते हैं, सातवाहन जैसे साम्राज्य उभर के आते हैं। तो मध्य भारत में मौर्यों के पतन के बाद सातवाहन का उदय होता है और सातवाहनों को आंध्र भी कहा जाता है। और ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, आंध्र वंश किसे कहा जाता है, तो सातवाहन को कहा जाता है या इसे आंध्र सातवाहन भी कहा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वीवीआई है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। किसे आंध्र सातवाहन भी कहा जाता है यानी आंध्र वंश भी कहा जाता है, ये बात ठीक है। चलिए आगे, सातवाहन राजाओं को दक्षिणापथ का स्वामी भी कहा जाता है। दक्षिणापथ का स्वामी, ये भी वीवीआई है, एग्जाम का क्वेश्चन है। दक्षिणापथ का मतलब होता है कि दक्षिण के तरफ जाने वाला जो रास्ता है, यानी कि दक्षिण के तरफ जो जाने वाली पूरा का पूरा मार्ग है, उस मार्ग का स्वामी सातवाहन को कहा जाता है, क्योंकि वो मार्ग उसी के साम्राज्य से होकर गुजरता था, वो पूरा का पूरा एरिया उसी के साम्राज्य का एरिया था, इसलिए इसे दक्षिणापथ का स्वामी या पूछे पूरे दक्षिण भारत का स्वामी माना जाता था सातवाहन को। संस्थापक कौन है सातवाहन का? तो सिमुक है। सातवाहन का संस्थापक सिमु है और राजधानी प्रतिष्ठान या पैठन है, ये बात भी आप यहाँ पे देख रहे होंगे। राजस्थान राजधानी पैठन या प्रतिष्ठान है, ये क्वेश्चन एग्जाम में आया है। और केंद्र तो मैंने बता दिया कि महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और वर्तमान में कुछ तेलंगाना का पार्ट जो है ना हमारा किसका पार्ट था, सातवाहनों का पार्ट था। सातवाहन अपने आप को ब्राह्मण वंश, ब्राह्मण समझते हैं, यानी कि ये कहते हैं कि हम ब्राह्मण हैं, ठीक है। और इनका कहना यह है कि हमने ब्राह्मणों का पुनरुद्धार किया। ठीक उसी तरीके से जैसे मौर्यों के बाद शुंग और कण्व थे, उसके बाद कनिष्क आ गए और शुंग कण्व अपने आप को ब्राह्मण डायनेस्टी कहते हैं। सातवाहन भी अपने आप को ब्राह्मण मानते हैं, सातवाहन भी अपने आप को ब्राह्मण डायनेस्टी मानते हैं, ठीक है। चलिए, ये बात मैंने आपको बता दिया कि सातवाहन अपने आप को ब्राह्मण डायनेस्टी मानते हैं, ये एग्जाम का क्वेश्चन बना है, इसलिए आप यहाँ पे गलती मत कीजिएगा, अपने कॉपी में इसको लिख लीजिएगा, अगर मैंने यहाँ पे नहीं लिखा है तो अपने कॉपी में लिख लीजिएगा, ठीक है। एक अब अगला, चूंकि सातवाहनों का जो फाउंडर है वो सिमुक है, लेकिन इसका जो सबसे इंपॉर्टेंट शासक है या एक दो जो इंपॉर्टेंट शासक है वो अगर यहाँ पे ध्यान में रखें तो इसका इंपॉर्टेंट शासक है सातकर्णी प्रथम। ये महत्वपूर्ण शासक है। इस बार इस समय सातवाहन का बड़ा इंपॉर्टेंट वृद्धि हुआ। दरअसल एग्जाम का जो क्वेश्चन पूछ लेता है वो ये पूछ लेता है कि सातकर्णी किस वंश का था, सातकर्णी के बारे में पूछ लेता है कि किस वंश का था, तो सातवाहन का। या फिर ये पूछ लेता है कि सबसे इंपॉर्टेंट शासक कौन था सातवाहन वंश का, तो सातकर्णी के बारे में बात हम लोग करते हैं, सातकर्णी प्रथम के बारे में बात करते हैं, ठीक है। उसके बाद गौतमी पुत्र सातकर्णी, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट शासक है। गौतमी पुत्र सातकर्णी सबसे महान शासक है। और यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हुआ जो कि हम आपसे बात करेंगे कि जो वहाँ के शासक है वो अपने नाम के साथ माँ का नाम को ऐड करना शुरू कर दिए। देखिए गौतमी पुत्र सातकर्णी, गौतमी पुत्र, तो अपने साथ माँ का नाम अटैच करने का मतलब ये है कि जो सातवाहन डायनेस्टी है वहाँ, यानी कि सातवाहन वंश में माँ का इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा था। सातवाहन वंश में माँ का इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा था, तो अपने नाम के साथ माँ का नाम अटैच करना, ये माँ के इंपॉर्टेंस यानी कि मेट्रियोकल जो सोसाइटी है इसके तरफ ध्यान देता है, या मेट्रियोकल पूरा का पूरा जो गवर्नमेंट है इसके तरफ ध्यान में आता है। जैसा कि आप अगर बाहुबली फिल्म देखा होगा तो वहाँ भी आपने देखा होगा कि माँ की प्रधानता है, ठीक है, माँ का एक ऊंचा स्थान रखा गया है, ये भी बात आप ध्यान में रखेंगे। तो इसी तरीके से ये सातवाहन एक ऐसा डायनेस्टी है जहां माँ का स्थान प्रमुख है।
एक। अब आगे भी कुछ और राजा का नाम है, वशिष्ठी पुत्र पुलियामी, यज्ञश्री सातकर्णी। तो ये ये पॉइंट है जो कि ये दिखाता है इंपॉर्टेंट राजा भी, और ये दिखाता है कि किस तरीके से राजाओं के नाम के साथ माँ का नाम जुड़ा हुआ है, ये भी बात आपको दिखाता है। तो इंपॉर्टेंट राजा कौन है? सातकर्णी प्रथम, यहाँ पे गौतमीपुत्र सातकर्णी, यहाँ पे वशिष्ठी पुत्र सातकर्णी, यज्ञश्री सातकर्णी, ये एक इंपॉर्टेंट है। अब सातवाहन वंशों के बारे में जो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो कुछ इस तरीके के हैं, जो कि हमने यहाँ पे हिंदी इंग्लिश दोनों में है बेटा, पीडीएफ भी हिंदी इंग्लिश दोनों में मिल जाएगा, इस बात को ध्यान में रखिएगा। अपने नाम के साथ माता का नाम जोड़ते थे, ये बात हमने आपको बताया। एक चीज और जो सबसे इंपॉर्टेंट है कि पहली बार भूमि अनुदान की प्रथा चलाई, और ये इंपॉर्टेंट पॉइंट एग्जाम में कितने बार पूछा गया जिसका कोई हिसाब नहीं है। तो क्या इससे पहले भूमि अनुदान की प्रथा नहीं थी? तो देखो, अगर इससे पहले भूमि अनुदान की प्रथा थी या भूमि अनुदान की प्रथा रही होगी तो उसका प्रचलन उतने मात्रा में नहीं था जितने कि सातवाहनों ने किया। सातवाहनों ने भूमि अनुदान की प्रथा का बहुत मात्रा में प्रचलन किया, बहुत ज़्यादा प्रचलन किया, ठीक है। तो ये भूमि अनुदान की प्रथा सातवाहनों ने चलाया सबसे पहले। एग्जाम का क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार क्वेश्चन एग्जाम में पूछा हुआ है बेटा, तो इस बात को ध्यान में रखेंगे। चलिए ठीक है, आगे अगला पॉइंट यहाँ पर यह है कि प्रशासनिक इकाई कैसा था सातवाहनों का। तो जैसे आहार था जिसको जिला कहा जाता है, इसके शासक को अमात्य कहा जाता था, ग्राम प्रशासन के शासक को गौलमिक कहा जाता था, स्थानीय स्वशासन ग्राम सभा वगैरह प्रमुख भूमिका निभाते थे। ये सब इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे एक बात याद रखिएगा, जो कटक जो होते थे ना, वो क्या होता था, सैनिक शिविर। और आज जानते हैं कि आपके उड़ीसा में एक शहर है कटक, तो जो कटक होता था वो सैनिक शिविर होता था। दरअसल सैनिकों के रहने का जो स्थान होता था जहाँ पे सैनिक अपने शिविर लगाते थे उसको कटक कहा जाता था। तो वो कटक शहर इसी से डेवलप हुआ है, ये बात भी आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। चलिए, तो भूमि अनुदान की प्रथा, उसके बाद एक सिक्कों को लेकर के, इंग्लिश में लिखा हुआ है, सिक्कों को लेकर के एग्जाम में बड़ा क्वेश्चन पूछा है सातवाहनों से, तो उसके बारे में बात कर लेंगे। सिक्कों को लेकर के देखिए, स्तूप एवं चैत्यों का निर्माण किया गया, जिसे अमरावती का स्तूप, कार्ले का चैत्य, कन्हेरी का गुफा, ये सातवाहनों के समय ही इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। कन्हेरी का गुफा इंपॉर्टेंट है, कार्ले का चैत्य महान चैत्य, कार्ले का महान चैत्य दुनिया में सबसे बड़ा चैत्य कहलाता है, वो इंपॉर्टेंट है सातवाहनों के समय। अमरावती कला, अब जैसा कि मैंने आपको बताया था कि गंधार कला और मथुरा कला का डेवलपमेंट कनिष्क के समय हुआ था। अमरावती कला यहाँ पे दिखाई देता है, तो अमरावती कला का डेवलपमेंट कहाँ, सातवाहनों के समय में हुआ, ये बात भी आप समझ में आ रहा है। तो ये सातवाहनों के समय में जो कला का डेवलपमेंट हुआ, ये भी क्वेश्चन एग्जाम का बना है, हायर एग्जामिनेशन में यहाँ से क्वेश्चन बने हैं, ये बात आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। चलिए, राजकीय भाषा सातवाहनों का प्राकृत था और लिपि ब्राह्मी था, और ये हमेशा से चला आ रहा है। आपने जैसे देखा कि लिपि ब्राह्मी अशोक का भी था, ये बात हम समझ लीजिएगा, और उनकी जो भाषा थी वो प्राकृत ही थी, ये भी बात आप जानते हैं। हाँ, आरामाइक और खरोष्ठी पश्चिमोत्तर भारत में जरूर था, अशोक के बारे में बात कर रहे हैं, यहाँ पर भी प्राकृत और लिपि की बात यहाँ पर भी चला जा रहा है। चलिए ठीक है, अब यहाँ पे दो पॉइंट और भी है जो कि एक इंपॉर्टेंट है। जो हाल है उनके किताब का नाम है गाथा सप्तशी, गाथा सप्तशी, और एक गुणाढ्य है, लेखक है, इनका किताब का नाम है बृहद कथा। ठीक है, मैं फिर से बताऊं, हाल है एक राइटर है जिसके किताब का नाम है गाथा सप्तशती हाल। ठीक है, मैं इसको अगर ऐसे करके ऐसे कर दूं हाल, और ठीक है गुणाढ्य, तो ये राइटर है जिसको मैंने हाईलाइट किया है और इसके किताब का नाम गाथा सप्तशती और इसके किताब का नाम बृहत कथा है। एक और हाईलाइटर से करा दूं जो एग्जाम का इंपॉर्टेंट सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं कि सातवाहन पहले ऐसे थे जिन्होंने शीशे के सिक्के चलाए यानी लेड कॉइन्स को चलाया। ये क्वेश्चन एग्जाम में कितने बार पूछा है जिसका कोई हिसाब नहीं था। अन्य प्रकार के भी सिक्के हैं जैसे तांबा का, कांसा का, प्रोटीन का, ये सब सिक्के हैं, लेकिन लेड के सिक्के जो है ना सबसे इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, और इसका कोई जोड़ नहीं है। क्वेश्चन पता नहीं कितने बार एग्जाम में पूछा जिसका कोई हिसाब नहीं। अगर सातवाहन समझ में आता है ना, अगर मैं एग्जाम का क्वेश्चन सॉल्व करने वाला हूं और मैं एक स्टूडेंट के नज़र से देखूं सातवाहन को, और चूंकि एक बात मैं बता दूं, जब भी मैं आपको पढ़ाता हूं ना तो स्टूडेंट के नज़र से पढ़ाता हूं, इस बात को याद रखिएगा, क्योंकि मैं स्टूडेंट हूँ, रहा हूँ, पता नहीं कितने एग्जाम सॉल्व किया जिसका कोई हिसाब नहीं है। तो अब मुझे लगता है कि मैं एग्ज़ाम का क्वेश्चन बेहतर आपके साथ कम्युनिकेट कर सकता हूँ, एग्ज़ाम का क्वेश्चन, ठीक है। और जो मैं कम्युनिकेट कर देता हूँ ना वो होता ही है क्वेश्चन, इस बात को याद रखिएगा। तो मैं आपको बता दूं, अगर मैं सातवाहनों के बारे में ध्यान से समझूं और उसके एग्जाम के क्वेश्चन को सॉल्व करूं तो मुझे सिर्फ दो बातें सबसे ज़्यादा ध्यान में आता है, एक भूमि अनुदान की प्रथा और दूसरा लेड यानी कि कांसे के सिक्के। एक भूमि अनुदान की प्रथा और दूसरा कांसे के सिक्के। और तीसरा जो इन दोनों से थोड़ा सा कम इंपॉर्टेंट है वो है आंध्र सातवाहन वंश भी कहलाता था, ये ब्राह्मण वंश थे। मतलब बस अगर मुझे सातवाहनों में मेरे से पूछा जाए तो मैं यही तीन पॉइंट कहूँगा कि लिखने के लिए। बाकी बहुत सारे पॉइंट्स हैं, इसको आप जरूर लिखिए क्योंकि एग्जाम में पता नहीं कहाँ से क्वेश्चन आ जाए तो फिर अब हमारे हिसाब से नहीं, लेकिन अगर मैं एग्जाम के क्वेश्चन को सॉल्व कर रहा हूँ तो मैं यही तीन पॉइंट को सबसे ज़्यादा सबसे मैक्सिमम टाइम देख करके जाऊँगा। और अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का सॉल्व करेंगे तो सबसे ज़्यादा आपको यही क्वेश्चन पूछा जाएगा, शीशे के सिक्के सातवाहन से, सबसे पहले भूमि अनुदान की प्रथा और आंध्र सातवाहन। ठीक है, आगे बढ़े, चलो। तो ये यहाँ पे सातवाहनों के बारे में हम लोगों ने बात किया इंपॉर्टेंट। अब सातवाहनों के बाद हम आगे दूसरे डायनेस्टीज के बारे में बात करते हैं। The very important Gupta dynasty, the most important Gupta dynasty. प्राचीन भारत में गुप्ता डायनेस्टी को यानी इस वंश को भारतीय इतिहास का स्वर्णिम एज कहा जाता है, स्वर्ण काल कहा जाता है। ठीक है, भारतीय इतिहास का स्वर्ण काल, मैं यहाँ पे लिख दूं भारतीय इतिहास का स्वर्ण काल कहा जाता है, स्वर्ण काल। और यह क्वेश्चन एग्जाम में बहुत बार पूछा है, ये बात ध्यान में रखिएगा, गुप्त वंश, गुप्त वंश को, Gupta Dynasty को, ठीक है। और Gupta Dynasty का जो मैप है कि ये डायनेस्टी कहाँ कहाँ तक फैला हुआ था, तो ये आपके सामने में Gupta Dynasty का मैप है, जो यहाँ पे श्रीनगर यानी कि ऊपर में कश्मीर से लेकर के इधर हम देखते हैं पूरा जो आज का वर्तमान में पाकिस्तान का इंडस वगैरह वगैरह का जो एरिया है वहाँ तक, और नीचे में यानी कि साउथ में हम देखते हैं कि पूरा का पूरा गुजरात और गुजरात से मध्य प्रदेश का इलाका जो आप देख रहे हैं, विदिशा वगैरह है, उज्जैन वगैरह है, और फिर ईस्ट में हम यहाँ पर देखते हैं कि पूरा कामरूप यानी कि असम तक। तो इसका जो फैलाव है वो कुछ इस तरीके का है कि नॉर्थ में हम कश्मीर देखते हैं, ठीक है, नॉर्थ में कश्मीर, साउथ में हम एमपी और गुजरात का देखते हैं, वेस्ट में हम पूरा पाकिस्तान यानी सिंध का एरिया देखते हैं, और ईस्ट में हम देखते हैं कामरूप यानी कि असम का। एक बात याद रखिएगा, एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से पूछा है तो मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दूं यहीं पे, वो ये है कि आसाम को कामरूप कहा जाता था, आसाम को, ठीक है, आसाम को क्या कहा जाता था? कामरूप। और ये क्वेश्चन एग्जाम का आया है तो इसको आप एकदम सॉल्व करेंगे किसी ही हालत में, इसको छोड़ेंगे नहीं। कामरूप कहा जाता था आसाम को, नहीं छोड़ोगे, एग्जाम का क्वेश्चन है। चलो ठीक है, गुप्ता के बारे में बात करते हैं, इसके फाउंडर कौन थे और इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट एग्जाम के पर्सपेक्टिव से। Gupta Dynasty बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन एग्जाम का बना है, सारे एग्जामिनेशन में Gupta Dynasty से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इस बात को ध्यान में आप रखेंगे अच्छे तरीके से। चलिए ठीक है, गुप्त वंश का जो शुरुआत है, मैंने कहा कि गुप्ता को स्वर्णिम एज कहा जाता है, स्वर्ण काल कहा जाता है, तो ये स्वर्ण काल है, ठीक है, Gupta Dynasty. कलर चेंज कर लेता हूं मैं, ठीक है, स्वर्ण काल कहा जाता है Gupta Dynasty को, और भारतीय पुनर्जागरण का काल भी कहा जाता है, दोनों इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। भारतीय पुनर्जागरण का काल भी कहा जाता है Gupta Dynasty को, ये बात भी आप ध्यान में रखेंगे। संस्थापक कौन है? श्रीगुप्त। ध्यान रखिएगा, किसी किसी किताब में संस्थापक को लेकर के थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं बता दूं कि चंद्रगुप्त प्रथम को संस्थापक मान लिया जाता है। दरअसल चंद्रगुप्त प्रथम वास्तविक संस्थापक माना जाता है, यानी कि ये real founder of Gupta dynasty है। लेकिन जब फाउंडर की बात कर ले कि फाउंडर ऑफ Gupta Dynasty, तो आप श्रीगुप्त टिक करके आएंगे। Real founder of Gupta dynasty तो चंद्रगुप्त टिक करके आएंगे, चंद्रगुप्त प्रथम, ठीक है, ध्यान रखिएगा, चंद्रगुप्त प्रथम, चंद्रगुप्त द्वितीय, चंद्रगुप्त मौर्य, ऐसा करके आपसे एग्जाम में गलती करवाने का पूरा प्रयास करेगा। तो जब हम चंद्रगुप्त तक आएंगे तब आपकी गलतियों को हम यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन को दूर करेंगे। अभी तो हम श्रीगुप्त में ही हैं, तो संस्थापक को अगर बात करें तो आप श्रीगुप्त टिक करेंगे, इस बात को याद रखिएगा। किसी के भी बहकावे, किसी के भी बातों में मत आइएगा। चंद्रगुप्त प्रथम जो है ना संस्थापक नहीं है Gupta Dynasty का, दरअसल श्रीगुप्त है Gupta Dynasty का संस्थापक। इस बात को अच्छे तरीके से याद रखना, गलती मत करना। तुम लोगों में भरोसा बहुत कम रहता है, कहीं कुछ और पढ़ लेते हो, कुछ कुछ किताबों को और कुछ कुछ कर लेते हो, ठीक है, कुछ कुछ नहीं करना, मैं जो बता रहा हूँ वो वो करना, ठीक है। चलिए, एक राजा यहाँ पे दिखता है घटोत्कच। हालांकि घटोत्कच आप जानते हैं, महाभारत के हिसाब से भी था घटोत्कच, लेकिन हम वहाँ पे महाभारत में नहीं जाएंगे, हम यहाँ पे घटोत्कच तक ही रहते हैं, जो कि गुप्ता डायनेस्टी का एक राजा हुआ करता था। इसके बारे में बहुत सारा बातें नहीं है, बस ऐसे समझ लीजिए घटोत्कच। अब चलते हैं चंद्रगुप्त प्रथम की तरफ, यानी कि चंद्रगुप्त प्रथम द वेरी इंपॉर्टेंट, यानी कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट शासक है गुप्ता डायनेस्टी का चंद्रगुप्त प्रथम। जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसे real founder of Gupta dynasty कहा जाता है, तो इस बात को ध्यान में रखिएगा कि ये real founder of Gupta dynasty है, ठीक है। और ये सब प्रथम शक्तिशाली राजा, बताने की जरूरत नहीं है, प्रथम शक्तिशाली राजा था, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं है। लेकिन अब अगर आपसे क्वेश्चन पूछ दे कि गुप्ता डायनेस्टी का प्रथम शक्तिशाली राजा कौन था, तो भी आप चंद्रगुप्त प्रथम मारेंगे। अगर पूछ दे कि गुप्ता डायनेस्टी का सबसे महान शासक कौन था, तो चंद्रगुप्त द्वितीय था, प्रथम नहीं। और अगर आपसे क्वेश्चन पूछ दे कि गुप्ता डायनेस्टी का रियल फाउंडर कौन कहलाता है, तो चंद्रगुप्त प्रथम कहलाता है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि हम आपसे बात किए। अब बात करते हैं, इसने महाराजा धीराज की उपाधि धारण की। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा है कि गुप्ता डायनेस्टी का कौन सा राजा महाराजा धीराज की उपाधि धारण की, तो चंद्रगुप्त प्रथम। इसको ध्यान में रखिएगा, महाराजा धीराज की उपाधि गुप्ता डायनेस्टी के राजा ने धारण किया और इसने लिच्छवी राजकुमारी कुमार देवी से विवाह किया। अब आप हमें बताएं कि लिच्छवी कौन था, तो मैंने आपको पहले बताया था जब हम आपको बता रहे थे क्या अजात शत्रु के बारे में, तो मैंने आपको कहा था कि अजात शत्रु जो है ना वो लिच्छवी को यानी कि वैशाली को हराया था 16 साल में, यानी बज्जी डायनेस्टी को। और बज्जी राजवंश यानी बज्जी महाजनपद का लिच्छवी एक सबसे शक्तिशाली राज्य था, लिच्छवी एक सबसे शक्तिशाली संघ का राज था। और इसके राजा का नाम था चेतक, जिसके बहन से शादी किया था किसने, बिंबिसार ने। यह भी बात मैंने आपको पहले बताया कि चेतक की बहन से शादी किया था किसने, बिंबिसार ने। यह भी बात आपको मैंने बताया। तो लिच्छवी नरेश का राजा का नाम चेतक हुआ करता था बिंबिसार के समय में। ये अभी लिच्छवी राजकुमारी कुमार देवी से शादी किया है अभी, मतलब बहुत साल बाद, 275 ईस्वी की बात करें, और जब बिंबिसार की बात करते हैं तो दो सौ, तीन सौ ईस्वी पूर्व की बात करते हैं हम। हम बात समझ में आ रहा है ना? तो कितना सारा डिफरेंसेस है आपको ये समझ में आ रहा होगा। चलिए ठीक है, आगे बात करते हैं। इसने राजा रानी प्रकार का सिक्का चलाया, राजा रानी प्रकार का, यानी कि किंग एंड क्वीन क्वाइंस, यहाँ पे लिखा हुआ है king and Raja Rani times, king and queen coins. English वाले बच्चे यहाँ पे किंग एंड क्वीन क्वाइन हो सकता है, किंग एंड क्वीन क्वाइंस को इसने क्या करा है, चलाया। तो ये बात आप ध्यान में रख सकते हैं इसके राजा रानी टाइप के सिक्के के, ठीक है, हो गया। चलिए सिक्का चलाया, इसके एक सिक्के की तरफ चंद्रगुप्त था और उनकी वाइफ, मतलब राजा रानी सिक्का है तो इसका मतलब जानते हैं क्या होता है, सिक्का है, और सिक्के के एक तरफ चंद्रगुप्त और उसकी वाइफ होगी, यही राजा रानी सिक्का है। और सिक्के के दूसरी तरफ क्या है, लक्ष्मी, देवी लक्ष्मी को दर्शाया गया था। तो ये बात आप ध्यान रखिएगा कि सिक्के में एक तरफ राजा रानी को दर्शाना, यही राजा रानी सिक्का है, ये बात आप ध्यान में रखिएगा। चलिए एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आ गया, गुप्त संवत की शुरुआत किया था। यह एग्जाम का क्वेश्चन पता नहीं कितने बार बना है जिसका कोई हिसाब नहीं है।
मतलब कितने बार बना है जिसका कोई हिसाब नहीं कि गुप्त संवत की शुरुआत किसने किया था, चंद्रगुप्त प्रथम ने। और गुप्त संवत कब हुआ था, 319 320 एडी में। और मेरा काम यहाँ पर है आपके सारे संवत को फिर से एक बार क्या कर देना, रिवाइज करा देना। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले क्या बताऊं, शक संवत, शक संवत, ठीक है। उसके बाद विक्रम संवत, उसके बाद गुप्त संवत। अब मेरा काम अगला यह है कि मैं आपको यह बता दूं कि कौन से संवत की शुरुआत किसने किया था। शक संवत की शुरुआत किया था कनिष्क, विक्रम संवत की शुरुआत किया था विक्रमादित्य, और गुप्त संवत की शुरुआत किया था चंद्रगुप्त प्रथम, ठीक है। चलिए अब मेरा काम अगला यह है कि मैं आपको यह बता दूं कि शक संवत कब था। तो शक संवत था कनिष्क ने 78 एडी, विक्रम संवत था 57 या कहीं कहीं 58 हो सकता है बीसी, और गुप्त संवत है 319, कहीं कहीं 320 एडी। ये मेरा काम था जो कि मैंने आपको रिवीजन करवाया। और ये तीन कैलेंडर एग्जाम के क्वेश्चन। और अभी जो हमारा कैलेंडर का नाम है वो क्या है, ग्रेगोरियन, ग्रेगोरियन कैलेंडर। अभी हमारे कैलेंडर का नाम है ग्रेगोरियन कैलेंडर, जो वर्तमान में हम लोग यूज करते हैं, जनवरी फरवरी से लेकर के दिसंबर तक की हम बात करते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। चलो आगे, डॉक्टर का नाम हमने आपसे क्वेश्चन पूछा है, याद रखिएगा। मैं क्वेश्चन को बार बार इसलिए दोहराऊंगा क्योंकि मुझे चाहिए कमेंट में, ठीक है। चलिए तो हम लोग क्या बात कर रहे थे, शक संवत की शुरुआत किया 319 320 बीसी में, कौन एडी में किसने किया था, गुप्ता, चंद्रगुप्त प्रथम ने किया था, ये बात ध्यान रखिएगा, Gupta Dynasty ने किया था। चलिए आगे बात करते हैं गुप्ता के बारे में। चंद्रगुप्त प्रथम के बाद एक बहुत शक्तिशाली शासक आता है जिसका नाम है समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा गया, इसे वी ए स्मिथ ने कहा था भारत का नेपोलियन। और ये भी क्वेश्चन एग्जाम का बना है और ये भी क्वेश्चन एग्जाम का बना है। क्या बना है कि किसने कहा था कि भारत का नेपोलियन, समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन किसने कहा था, तो वी ए स्मिथ एक इतिहासकार है, ठीक है, इतिहासकार है, इसने कहा था भारत का नेपोलियन। और आपसे अगला क्वेश्चन क्या पूछेगा कि भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है, तो समुद्रगुप्त को। इससे अगला क्वेश्चन क्या पूछेगा कि समुद्रगुप्त को क्या कहा जाता है, तो भारत का नेपोलियन कहा जाता है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस बात को ध्यान रखिएगा। चंद्रगुप्त, समुद्रगुप्त के टाइम पीरियड को भी आप याद रख सकते हैं, लेकिन टाइम पीरियड से एग्जाम का क्वेश्चन आपसे परेशान करने के लिए नहीं पूछेगा। और अगर पूछ दिया तो इसका मतलब आपको परेशान कर रहा है, तो आप परेशान होने के लिए तैयार हो जाइए। तो भारत के बहुत सारे कम लोग टिक करके आएंगे और उसमें आप भी हो सकता है कि टिक ना करें, लेकिन अगर आपको याद रह जाएगा तो आप टिक कर लेंगे। टाइम पीरियड याद रखना थोड़ा सा कठिन होता है, इस वजह से मैं आपको बताऊं कि आप हो सकता है आप याद ना रख पाए, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जितने भी इंपॉर्टेंट है सबकी चर्चा यहाँ पे हम कर लेंगे। इनके कोर्ट पोएट थे हरिसेन, इंग्लिश में भी कुछ बात कर ले, हालांकि हिंदी हिंदी इंग्लिश का कोई भेदभाव नहीं है हमारा, तो हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है हिंदी इंग्लिश वाले बच्चे, और पीपीटी भी आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में मिल जाएगा, ठीक है। दरबारी कवि कौन था? हरिसेन। कितने बार एग्जाम का क्वेश्चन पूछा है जिसका कोई हिसाब नहीं है, वीवीआई है। और खुद को लिच्छवी दौहित्र कहा जाता था, यह भी एग्जाम का कोई, लिच्छवी दौहित्र का मतलब होता है लिच्छवी की नाती, लिच्छवी दौहित्र का मतलब यहां पे लिख लीजिएगा लिच्छवी की नाती, ठीक है। लिच्छवी की नाती का मतलब क्या होता है, मतलब आप, मैं आपको बता दूं बड़ा सिंपल तरीके से कि लिच्छवी इसके नानी का घर था। अब इससे भी कोई सिंपल बताऊं, इससे कठिन बताता हूं, मतलब आ, मतलब हद है, मैं नानी और नाती बात कर रहा हूं वो भी मुझे समझाना पड़ रहा है, मतलब आ, पता नहीं आप आप लोग कमेंट नहीं करते ना, इस वजह से मुझे लगता नहीं है कि आप लोग कितना होशियार हैं, ठीक है। चूंकि कुमार देवी लिच्छवी की थी और उससे शादी किया था चंद्रगुप्त प्रथम ने और उसके बेटा का नाम था समुद्रगुप्त, तो कुमार देवी समुद्रगुप्त की माँ हुई और कुमार देवी का घर है लिच्छवी, तो लिच्छवी समुद्रगुप्त के नानी का घर हुआ, तो वो अपने आप को लिच्छवी की नाती कहता है, तो उसको कहते हैं लिच्छवी दौहित्र। कॉम्प्लिकेटेड बना दिया ना, नानी का घर था, काम खत्म, ठीक है। चलिए, हरिसेन दरबारी कवि था और हरिसेन का प्रयाग प्रशस्ति यानी इलाहाबाद स्तंभ लेख बड़ा इंपॉर्टेंट है, जो कि अशोक का स्तंभ लेख था। इसमें इसने अपना भी कुछ आ, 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 खुदवाया था, हरिसेन ने खोदा था, जिस क्या था इसमें विजयों का उल्लेख था, यानी कि समुद्रगुप्त कहाँ कहाँ विजय किया है उसके बारे में उल्लेख था। समुद्रगुप्त के बारे में कहा जाता है कि इसने भारत के आसपास जितने भी समुद्र है सभी इसके घोड़े ने सभी समुद्र का पानी पिया था। ऐसा एनसीईआरटी में लिखते हैं कि इसके घोड़े ने सभी समुद्रों का पानी पिया था। अब सभी समुद्रों का मतलब उधर अरब सागर, इधर जो है ना बंगाल की खाड़ी और नीचे आ, क्या बोलते हैं हिंद महासागर। अब अगर इतना बड़ा एरिया को जीत करके और वहाँ पे समुद्री एक एक पूरा का पूरा अपना बाउंड्री बनाता है तो ये एक महान विजेता माना जाएगा। लेकिन दरअसल क्या है कि एक जो कवि होते हैं वो अपने राजा के आ, क्या प्रशंसा में इतने सारे बात कह जाते हैं जितना सारा कुछ होता नहीं है। ये भी बात सही है, लेकिन ये भी बात सही है कि ये महान विजेता था, इसने युद्ध हारा नहीं था कभी, बहुत सारे लोगों को हराया, ये साउथ इंडिया तक युद्ध को जीता था और हराया था। दरअसल क्या था कि प्रत्यक्ष शासन में इसने कम ही एरिया को रखा था अपने प्रत्यक्ष शासन में, और अप्रत्यक्ष रूप से जीत जीत करके और उसी राजा को उसका साम्राज्य को वापस कर देना, ये बहुत दूर तक इसने फैला था। और साम्राज्य वापस किस बेस पे कि तुम हमको कर पहुंचाते रहोगे, नजराना जिसको गिफ्ट बोलते हैं वो तुम हमको पहुंचाते रहोगे तो हम तुम पे फिर से हमला नहीं करेंगे, और जिस समय नजराना नहीं आया उसी समय हम तुम पे हमला कर देंगे। तो इस बेस पे यानी कि इस आधार पे वो क्या करता था, राजाओं को जीत करके उसको छोड़ दिया करता था। लेकिन डायरेक्ट शासन में मध्य प्रदेश तक का एरिया इसके डायरेक्ट शासन में था, जो विदिशा वगैरह उज्जैन वगैरह का एरिया इसके शासन में था। ये बात आप समझ लीजिएगा, इस बात को पॉइंट में रखिएगा, ठीक है। चलिए, बीना बजाता हुआ इसका तस्वीर का सिक्का मिला है, बहुत इंपॉर्टेंट है। बीना बजाता हुआ, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा है कि कौन ऐसा राजा है जिसका बीना बजाते हुए तस्वीर सिक्के पे मिला है, तो वो समुद्रगुप्त है। और कौन ऐसा राजा है जो बीना बजाना जानता था, तो समुद्रगुप्त है। जब मध्यकाल में हम चलेंगे तो हम क्या देखेंगे कि कौन ऐसा राजा है जो बीना बजाता है, तो मध्यकाल में औरंगजेब है जो बीना बजाता है, याद रखिएगा। लेकिन औरंगजेब और समुद्रगुप्त को आप एक साथ नहीं जोड़ेंगे, इस बात को भी आप याद में रखेंगे, दोनों को अलग अलग तरीके से आप ट्रीट करेंगे, ठीक है। चलिए आगे हम लोग बात करते हैं, यहाँ पे ध्यान रखिएगा, आगे हम लोग बात करते हैं, यहाँ पे ध्यान रखिएगा बिना बजाने के लेकर के कि इसे कविराज और संगीत का प्रेमी भी कहा जाता था, ये भी क्वेश्चन ध्यान में रखिएगा। और इसने यशमेघ अश्वमेघ यज्ञ किया था, ये भी क्वेश्चन ध्यान में रखिएगा। अब यहाँ पे बिना बजाते से एक और क्वेश्चन आपको बता देता हूँ, एग्जाम का क्वेश्चन मैं सॉल्व करता हूँ। मैंने क्या कहा कि एग्जाम का क्वेश्चन हम आपको सॉल्व कराएंगे। एग्जाम का क्वेश्चन ये है कि आ, संगीत के प्रति रुचि इनमें से कौन से डायनेस्टी का, अगर पूरा ऑन द होल डायनेस्टी पूछ दे तो गुप्ता वंश आप टिक करके आएंगे, अगर पार्टिकुलर राजा तक चले तो समुद्रगुप्त टिक करेंगे। संगीत के प्रति रुचि, किन राजा का संगीत पे बिना बजाते हुए सिक्के पे प्रतिकृति है, तो समुद्रगुप्त। ऑप्शन में औरंगजेब रहेगा फिर भी समुद्रगुप्त, क्योंकि औरंगजेब बीना बजाना जानता था लेकिन सिक्के पे उसका तस्वीर नहीं है, ये बात ध्यान में रखिएगा। लेकिन ये सिक्के पे इसका तस्वीर है, इस बात को ध्यान रखिएगा। इस दोनों में डिफरेंसेस है, तो ये बात आप बड़े गौर से समझिएगा कि सिक्के पे तस्वीर बिना बजाते हुए समुद्रगुप्त का है। नेपोलियन समुद्रगुप्त को, प्रयाग प्रशस्ति समुद्रगुप्त, प्रयाग प्रशस्ति ओरिजिनली यानी कि इलाहाबाद स्तंभ लेख जो कि इलाहाबाद में था वो अशोक द्वारा पिलर बनवाया गया था, लेकिन उस पर समुद्रगुप्त की भी राइटिंग है, समुद्रगुप्त का भी विजयों का उल्लेख है जो हरिसेन ने किया था, जो उसके दरबारी कवि थे हरिसेन। ये भी क्वेश्चन एग्जाम में आया है। तो एग्जाम के क्वेश्चन हमने आपको बहुत सारा बताया, ये बात आप ध्यान में रखिएगा। चलिए, रामगुप्त, रामगुप्त एक ऐसा शासक है, इसके बारे में आपको बताऊं, ये तांबे के सिक्के चलाया था, पहला शासक है जिसने तांबे का सिक्का चलाया था। रामगुप्त एक ऐसा शासक है कि इसके समय में आ, शकों का आक्रमण हुआ था, शक शकों का आक्रमण हुआ था, तो आ, इसने क्या किया, और शकों ने आक्रमण किया, और चूंकि रामदेव राम जो गुप्त थे इनकी वाइफ बहुत खूबसूरत थी, बहुत खूबसूरत, तो शकों ने इनको वाइफ मांगा था कि अपनी पत्नी को मेरे हवाले कर दो तो हम छोड़ देंगे, तो रामगुप्त ने अपनी पत्नी उसके हवाले कर दिया। ये देखिए कैसा राजा है, रामगुप्त ने अपनी पत्नी उसके हवाले कर दिया। तो क्या हुआ कि रामगुप्त का छोटा भाई चंद्रगुप्त द्वितीय वो महिला के वेश में या फिर वेश बदल करके शकों के बीच में जाते हैं, वहां शकों को हराते हैं और अपनी भाभी को वापस लेके आते हैं और न केवल भाभी को वापस लेके आते हैं बल्कि रामगुप्त को रिप्लेस करता है और खुद शासक बन जाता है और उस औरत से यानी कि ध्रुव देवी से शादी भी कर लेता है। तो ये बात आप ध्यान में रखिएगा, चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि किस तरीके से वो राजा बनता है, अब अपने भाभी को शकों से मुक्त कराता है और अपने भाई को भी रिप्लेस करता है और गद्दी पे बैठ जाता है। दरअसल इसका भाई शासक बनने के काबिल था ही नहीं। तो समुद्रगुप्त जो है ना, यहाँ पे समुद्रगुप्त के बाद अगर कोई दूसरा इंपॉर्टेंट शासक आता है तो चंद्रगुप्त द्वितीय है और वो Gupta Dynasty का सबसे इंपॉर्टेंट शासक है, सबसे महान शासक है। उसके समय में कला और साहित्य के डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा हुआ, जो आगे हम देखेंगे। तो रामगुप्त बस इसलिए पढ़ लेते हैं क्योंकि ये समुद्रगुप्त और चंद्रगुप्त द्वितीय के बीच में है, इसलिए पढ़ लेते हैं, नहीं तो ये पढ़ने का काम नहीं था इसका रामगुप्त के बारे में। हालांकि तांबे का सिक्का चलाया तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हो सकता है, एग्जाम का क्वेश्चन पूछे तो बीपीएससी में क्वेश्चन पूछा है तो इस बात को ध्यान में रखिएगा। समुद्र चंद्रगुप्त द्वितीय the most important ruler, most important ruler of Gupta dynasty. इसके कला का सबसे पहला पॉइंट है जो एग्जाम में पता नहीं कितने बार पूछा है, मोस्ट वीवीआई है, वो ये है कि ये इसने मेहरौली में यानी दिल्ली के मेहरौली जो आज का कुतुब परिसर है, मैं फिर से बताऊं, दिल्ली का मेहरौली जो आज का कुतुब परिसर है, तो चूंकि कुतुब मीनार तो बाद में बना ना, अरे अभी मध्यकाल नहीं आया, अभी तो हम प्राचीन भारत में और हम पढ़ रहे हैं 375 ईस्वी, और कुतुब मीनार का निर्माण हुआ है कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया है, तो यानी कि 1210 के आसपास हुआ है, जिस समय उसकी मृत्यु हो गई थी उसी समय वो निर्माण निर्माण कराना शुरू किया था। तो कहाँ 1210 और कहाँ 375, यानी कि लगभग 1000 साल बाद कुतुब मीनार का निर्माण होता है, लेकिन वहां पर एक लौह स्तंभ का निर्माण कर दिया गया था 375 ईस्वी में, और वो लौह स्तंभ इतना मजबूत और इतना कलाकारी का बेहतरीन उदाहरण है कि आज तक वो लौह स्तंभ खराब नहीं हुआ है। आप दिल्ली जाएंगे तो मेहरौली का लौह स्तंभ जो कुतुब परिसर में है, कुतुब मीनार के आसपास है, मतलब कुतुब मीनार है, कुतुब मीनार से 10 कदम पे है, आप उसको देख लेंगे, आप वहां पे उसी तरीके से खुले में है, आज तक खराब नहीं हुआ है, वो उस वैसे ही वैसे है। और आज के हिसाब से अगर टाइम को हम एडिट करें तो अभी 2022 चल रहा है, उसमें 375 को माइनस कर दीजिए तो हो जाएगा 1700, यानी कि लगभग 1700 साल हो गए, 1700 साल, और आज तक वो लौह स्तंभ खराब नहीं हुआ है। तो कलाकारी के इस नमूना को देख लीजिए कि उसमें जंग तक नहीं लगा है, उसमें वो रस्ट तक नहीं हुआ है, इस बात याद रखिएगा। तो वही बात हमने लिखा है कि दिल्ली की मेहरौली लौह स्तंभ अभिलेख में चंद्र का उल्लेख है, और ये मेहरौली लौह स्तंभ चंद्रगुप्त द्वितीय ने बनवाया था, प्रथम ने नहीं बनवाया था, ये बात याद रखिएगा। और ये मिलेगा कहाँ? कुतुब परिसर में। मैं आपको एक बात बता दूं, ये लौह स्तंभ है, ठीक है, ये लौह स्तंभ है, ठीक इसके आसपास आपको, सॉरी, ये लौह स्तंभ है, ठीक इसके आसपास आपको कुतुब मीनार मिल जाएगा। तो ये लौह स्तंभ है, और ये बना था 375 एडी में, और इसका निर्माण हुआ है लगभग 1210 के आसपास के एडी में, ठीक है। ये कुतुब मीनार है। तो पुराना ये हुआ ना, तो नाम इसके हिसाब से होना चाहिए कि लौह स्तंभ के परिसर में कुतुब मीनार है और भी है, लेकिन इतिहासकारों ने क्या किया, कुतुब मीनार के परिसर में ये है, मतलब हमारी महानता को। और ये चूंकि इसका बार बार मरम्मत कराया जा रहा है, इसको किसी तरीके से रखा हुआ कब गिर जाएगा जिसका कोई ठीक नहीं है कुतुब मीनार का, और इसको मरम्मत का कोई जरूरत नहीं है। कैसे मरम्मत करेगा, क्या करेगा, तुम क्या कलाकारी ऐसा लोहा में दिखाओगे जो तुम्हारा जंग नहीं लगेगा, ऐसा कोई कलाकारी है बताओ? और ये कलाकारी यहाँ है जो 1700 साल से खड़ा है, तो इसमें तुम्हारी मरम्मत करने का तुम्हारे पास कोई कलाकारी ही नहीं, तुम्हारे पास कोई टेक्नोलॉजी ही नहीं है, इतना बेहतरीन है। तो इसके नाम पे होना चाहिए मुनासिब, लेकिन ये इसके नाम पे है। तो ये इतिहासकारों का पूरा का पूरा कहानी है। आप जानते हैं इतिहास किस तरीके से बायस्ड मानसिकता से लिखी गई है हमारा, लेकिन हम उसमें कोई बात नहीं है, हमको तो पढ़ना है तो हम वही पढ़ा रहे हैं। तो कुतुब मीनार के पास ही बिल्कुल ये मिल जाएगा आपको। कुतुब मीनार के पास आपको, हालांकि मैं आगे बताऊंगा जब मध्यकालीन भारत पढ़ाएंगे तो फिर से कुतुब मीनार की चर्चा होगी। तो कुतुब मीनार के आसपास यहाँ आपको क्या मिल जाएगा, अलाई दरवाजा मिल जाएगा, अलाई दरवाजा जिसको कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाया था, ठीक है। और इस यहीं पे आपको, सॉरी दरवाजा, यहीं पे आपको मिल जाएगा अलाई मीनार। अलाई मीनार एक और अलग है, अलाई मीनार यहाँ पे मिल जाएगा। यहीं पे आपको इल्तुतमिश का मकबरा मिल जाएगा, इल्तुतमिश का मकबरा मिल जाएगा, ठीक है। तो ये सारे चीजें आपको इसी कुतुब परिसर में मिल जाएगा, लेकिन ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर आप देखिए जो अभी तक खराब नहीं हुआ है। चलिए ठीक है, तो चंद्रगुप्त द्वितीय में हमने सबसे पहले आपको बात किया इसके बारे में, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। दूसरा है शक शासक रुद्र द्वितीय को हराया और विक्रमादित्य का उपाधि धारण किया। देखिए एक विक्रमादित्य के बारे में मैं आपको बता दूं, मैं कुछ कुछ चीजें बिल्कुल क्लियर करते हुए चलता हूं ताकि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके मन में कोई कंफ्यूजन ना रह जाए और दिक्कत ना हो। एक विक्रमादित्य शासक हुआ करता था, ओरिजिनली विक्रमादित्य हुआ करता था शासक उज्जैन का आसपास के इलाकों में विक्रमादित्य शासक हुआ करता था उस नाम से, और उसी ने विक्रम संवत चलवाया था 57 बीसी में। तो जो विक्रमादित्य ओरिजिनल शासक था जिस नाम का, वो 57 बीसी में विक्रम संवत चलवाया था। और चूंकि विक्रमादित्य ने वो उस समय शकों को हराया था ओरिजिनली, ठीक है, तो बाद में अब जो भी ऐसा काम करता है, बाद में जो भी वैसा काम करता है जो काम विक्रमादित्य ने किया था, तो वो विक्रमादित्य की उपाधि धारण कर लेता है। एग्जाम्पल अच्छे तरीके से समझिए। तो ये अगर विक्रमादित्य अपने आप को उपाधि धारण किया है तो विक्रमादित्य की उपाधि लिया है, यह विक्रमादित्य है नहीं, विक्रमादित्य कोई ओरिजिनल शासक था, लेकिन इसको भी विक्रमादित्य कहा जाता है। और चूंकि एग्जाम का ये क्वेश्चन बनता है इसलिए मुझे इतना समझाना पड़ा कि किसे विक्रमादित्य भी कहा जाता है, तो चंद्रगुप्त द्वितीय को विक्रमादित्य भी कहा जाता है। अब अगर इस एग्जाम्पल को और अच्छे से समझे तो ऐसे समझ लो कि किसी लड़की को देखो बड़ा खूबसूरत है, बहुत खूबसूरत है, तो हम क्या कहते हैं, देखो ऐश्वर्या राय लगती है। तो ऐश्वर्या राय है नहीं, चूंकि ऐश्वर्या राय खूबसूरती का एक मूर्त कही जाती है अपने देश में, जो कि बहुत खूबसूरत है, तो जो कोई भी लड़की खूबसूरत हम देख लेते हैं तो उसको ऐश्वर्या राय के साथ हम कंपेयर कर लेते हैं। वही कहानी यहाँ पर है, चूंकि ये विक्रमादित्य है नहीं, लेकिन ऐसा काम किया है जो विक्रमादित्य की तरह बहादुरी का है, तो इसको विक्रमादित्य कह दिया गया इतिहासकारों के द्वारा। बात समझ में आ गया ना? तो ये पॉइंट आप समझ लीजिएगा। ये बात मेरे बताने का इसलिए है क्योंकि आप ये मत समझिए कि विक्रमादित्य यही था, ऐसा ना समझे। ये ये विक्रमादित्य की उपाधि धारण किया था, विक्रमादित्य कुछ कोई और था, जैसे ऐश्वर्या राय कोई और है, ठीक है। चलिए आगे, अगला एग्जाम्पल पॉइंट का बहुत इंपॉर्टेंट है। इस समय चीनी यात्री फाह्यान आया था, ये इंपॉर्टेंट है, बड़ा इंपॉर्टेंट है। और एक और पॉइंट है, चीनी यात्री ह्वेनसांग आया था, वो हर्ष के समय आया था। तो जब गुप्त वंश हम पढ़ा लेंगे उसके बाद हर्ष शुरू होगा, यानी कि हर्ष vardhan dynasty शुरू होगा, तो उस समय हम ह्वेनसांग के बारे में बात करेंगे। लेकिन अभी आप फाह्यान के बारे में देख लीजिए कि इसके समय फाह्यान आया था, और ये क्वेश्चन एग्जाम का बहुत बार पूछा है, बहुत बार पूछा है। फाह्यान कब आया था? तो चंद्रगुप्त द्वितीय के समय फाह्यान आया था। ऑप्शन में चंद्रगुप्त प्रथम भी रहेगा आपसे गलती करवाने के लिए, विक्रमादित्य के ऑप्शन में भी चंद्रगुप्त प्रथम रहेगा आपसे गलती करवाने के लिए। चलो ठीक है, पहला शासक है जिसने चांदी के सिक्के चलाए। अब ये पहला शासक है जिसने चांदी का सिक्के चलाया। रामगुप्त पहला शासक है जिसने तांबे के सिक्के चलाए। और यहाँ पे सिक्कों से अगर एग्जाम का क्वेश्चन पूछता है तो मैं आपको कुछ बातें बता दूं सिक्कों से। आप क्वेश्चन सिक्कों पे चल रहा है तो क्वेश्चन को एग्जाम पे ध्यान में रखिएगा, और जो एग्जाम का क्वेश्चन है वही मैं आपसे बात करूंगा। और आप जानते हैं कि हम एग्जाम का क्वेश्चन सॉल्व करते हैं अच्छे तरीके से, आ, ये बात आपको पता है, ठीक है। <clears throat> सिक्के, चलिए अब सिक्कों के ऊपर बात करें तो मैं दूसरा कलर लेता हूं और आपको सिक्कों से रूबरू करवाता हूं। सबसे पहले, सबसे पहला क्वेश्चन, एग्जाम का क्वेश्चन लिख रहा हूं। सबसे पहले सोने के सिक्के के सिक्के किसने जारी किया? एग्जाम का क्वेश्चन लिख रहा हूं मैं। सबसे पहले सोने का सिक्के किसने जारी किया? इंडो ग्रीक ने, यानी कि हिंद यूनानी शासकों ने। इंडो ग्रीक शासक, हिंद यूनानी शासक, हिंद यूनानी शासक, ठीक है। एग्जाम का क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। एक एग्जाम का क्वेश्चन दो, सबसे शुद्ध सोने के सिक्के, सोने के सिक्के किसने जारी किया?
जारी किया, ठीक है। कुषाण वंश, कुषाण वंश, ठीक है। कुषाण वंश में अब अगर शासक का नाम लिख दे तो बिम कडफिसस, बिम कडफिसस। अब इसको अगर याद रखना तो ऐसे लिख लीजिए कि बिम बार होता है ना, बिम बार बर्तन धोने का है ना, तो बिम बार ने सबसे शुद्ध सिक्के चलाया, बिम बार, बिम कडफिसस, कुषाण डायनेस्टी ने बिम कडफिसस। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन मैं लिख रहा हूं, मेरी बात को ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट है कि मुझे इस पर आना पड़ा सिक्कों पे, ठीक है, याद रखिएगा मैं सिक्कों पे आ रहा हूं और सिक्कों को मैं छोड़ूंगा नहीं किसी भी हालत में, ठीक है। चलो अगला, अगला है सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा, हिंदी वाले इंग्लिश वाले बच्चे परेशान होंगे, सबसे ज्यादा सोने के सिक्के, सोने के सिक्के किसने जारी किया, किसने जारी किया किया? गुप्त वंश, गुप्त वंश, ठीक है। सिक्कों के बारे में सबसे पहले सिक्के हमें कब दिखाई पड़ते हैं, तो बौद्ध धर्म के समय में। सोने से लेकर के ये तीन पॉइंट है। अगला, गुप्त वंश में सोने के सिक्कों को क्या कहा जाता था गुप्त वंश में, तो देखो गुप्त वंश लिख देता हूं मैं और यहां पे लिखता हूं, ध्यान रखिएगा, मैं इसको थोड़ा सा ऊपर करता हूं, छोटा करके, और थोड़ा सा ऊपर करता हूं, ठीक है। गुप्त वंश, सोना का सिक्का, और सोने के सिक्का को गुप्त वंश में दिनार कहा जाता था। क्या कहा जाता था? दिनार, दिनार। उसके बाद चांदी के सिक्के, चांदी का सिक्का, चांदी को सिक्के को क्या कहा जाता था? रूपक। चांदी के सिक्के को रूपक कहा जाता था। कब, कहां? गुप्त वंश में। अब यहां पे सबसे पहले सोने के सिक्के किसने जारी किया? सबसे पहले सोने के सिक्के तो हिंद यूनानी शासकों ने सबसे पहले सोने के सिक्के जारी किए। हिंद यूनानी शासक, जो मिनांडर की बात हम लोगों ने किया था ना, मिलिंद मिनांडर, कितने बार बात किया था वही, ठीक है, मिलिंद मिनांडर वो हिंद यूनानी शासक ही था, मिलिंद या मिनांडर, ठीक है। मिलिंद पन्हो की बात किए थे, जो मिलिंद, राजा मिलिंद और नागासेन के, नागसेन के बीच में कन्वर्सेशन था, मिलिंद पन्हो को नागसेन ने लिखा था, ये एग्जाम का क्वेश्चन बनता है। मिलिंद पन्हो किसका किताब है, तो बुद्धिस्ट टेक्स्ट है मिलिंद पन्हो, ये बात मैंने आपको बताया था। तो वही हिंद यूनानी शासक था, सबसे पहले सोने के सिक्के जारी किए। सबसे शुद्ध सोने के सिक्के की बात करें तो सबसे शुद्ध सोने के सिक्के कुषाण वंश ने जारी किया था और कुषाण वंश के बिन बिम कडफिसस ये था राजा, ठीक है। कनिष्क नहीं टिक कीजिएगा, कनिष्क ऑप्शन में रहेगा। कनिष्क अगर कुषाण वंश के राजा पूछ लिया कि सबसे शुद्ध सोने के सिक्के किस राजा ने किया, तो कुजुल कडफिसस, बिम कडफिसस, कनिष्क, ये सब नाम दे देगा ऑप्शन में, तो बिम कडफिसस, बिम बार से याद रखिएगा। सबसे ज्यादा सोने के सिक्के, देखो ये शुद्ध नहीं है, सबसे ज्यादा है, तो ज्यादा सोने के सिक्के गुप्त वंश ने जारी किया था, गुप्ता ने जारी किया था। और गुप्त वंश में सोने के सिक्कों को क्या कहा जाता था? दिनार, याद रखिएगा। और गुप्त वंश में चांदी के सिक्के को क्या कहा जाता था? रूपक। ये बात आप ध्यान में रखिएगा। तो सिक्के मेरे मन में आ गया और एग्जाम का क्वेश्चन है, इसलिए मैंने यहाँ पे आपको बता दिया, ठीक है। सबसे पहले सिक्के का प्रमाण कब मिलता है? चाहे किसी प्रकार का सिक्को, सबसे पहले तो आ, महाजनपद काल में, बुद्ध काल में, या तो महाजनपद काल ऑप्शन रहेगा या बुद्ध काल। अगर बुद्ध काल और महाजनपद दोनों ऑप्शन रहे तब तब बुद्ध काल टिक कीजिएगा। यानी बौद्ध धर्म या बुद्ध काल के समय में सबसे पहले महाजन आ, सिक्के का प्रमाण मिलता है, ठीक है। और वो सिक्के किस प्रकार के थे? तो आहत सिक्के। ये भी बात मैं लिख दूं, आहत सिक्के, सिक्कों के अंदर ही लिख लेना, ठीक है, नीचे मैं ज्यादा झुकूंगा नहीं इस वजह से, सिक्के के अंदर ही लिख लेना बुद्ध काल में, बुद्ध काल में, ठीक है। यहाँ पे सबसे पहला सिक्का है, सबसे पहले सिक्के का प्रमाण, ठीक है। और इसको मैं एक बार ऐसे करके कर दूं, ठीक है। तो ये यहाँ पे पॉइंट समझ लीजिएगा, इसी के अंदर ऐसे करके लिख लीजिएगा इस पॉइंट को, आहत सिक्के करके। डन है, आगे बढ़े। चलो, तो हम लोग बात कर रहे थे गुप्ता के बारे में। तो गुप्ता में हमने क्या देखा कि इन्होंने आ, क्या बोलते हैं, चांदी के सिक्के चलाए, और चांदी के सिक्के को क्या कहा जाता था? रूपक। जैसा कि हमने बात किया, चांदी के सिक्के को रूपक कहा जाता था। चलो, सिक्कों के बारे में बहुत बात कर लिए। अब पॉइंट अगला है कि इनके दरबार में नवरत्न रहते थे। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा है नवरत्न को लेकर के। तो यही बात मैं आपको बता दूं थोड़ा सा बोर्ड पे चल करके। पहले देखो, जो एग्जाम का क्वेश्चन है ना, उसे मुझे सॉल्व करना है और कैसे भी करना है, और मैं यहाँ पे खड़ा हूं आपके एग्जाम के सॉल्व कराने के लिए। तो छोटी छोटी चीजों को हम यहाँ पे ध्यान में रखेंगे, रिविजन भी कराएंगे, हर चीज होगा, ठीक है। और जो मैं अभी बताऊंगा वो रिविजन होगा, ये भी बात आप ध्यान में रखिएगा। तो जब नवरत्न की बात आता है तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा, मैं लिख देता हूं नवरत्न। तो नवरत्न किसके किसके दरबार में थे वो हम आपको बताते हैं। तो नवरत्न थे चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में, चंद्रगुप्त द्वितीय। और वो नवरत्न कौन थे ये तो हम बाद में बात करेंगे, पहले हम कर ले कि नवरत्न किसके दरबार में थे, चंद्रगुप्त द्वितीय के। और दूसरा एक नवरत्न थे अकबर के दरबार में। मैं अलग अलग काल के नवरत्नों को एक साथ लिख देता हूं। अष्ट प्रधान, अष्ट प्रधान और अष्ट दिग्गज, ठीक है, अष्ट प्रधान या अष्ट दिग्गज। तो अष्ट प्रधान थे शिवाजी के काल में, शिवाजी के समय में अष्ट प्रधान हुआ करते थे। और अष्ट दिग्गज जो होते थे वो शिवाजी के समय भी थे और एक थे हमारे के डी आर कृष्णदेव राय, कृष्णदेव राय, ठीक है, के डी आर इसको हम लोग बोल देते हैं, के डी आर। इनके इनके दरबार में तेनाली रामन था, तेनाली रामन, तेनाली रामन इनके दरबार में थे। अकबर के दरबार में बीरबल थे। जो इंपॉर्टेंट है उसकी बात कर लेते हैं। चंद्रगुप्त के दरबार में कालिदास थे, ठीक है, और शिवाजी के दरबार में, शिवाजी के दरअसल जो अष्ट प्रधान होते थे ना, ये अधिकारियों का पूरा का पूरा एक ग्रुप था अधिकारियों का, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट थे पेशवा, ठीक है, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्या थे, पेशवा। तो ये बात ध्यान में रखिएगा कि नवरत्न से क्वेश्चन पूछे या फिर आपसे अष्ट दिग्गज से क्वेश्चन पूछे या अष्ट प्रधान से क्वेश्चन पूछे, आप टिक कर लेंगे। और ऊपर में सिक्कों के बारे में बात किया था, सिक्कों से कैसा भी क्वेश्चन पूछे आप टिक कर लेंगे। तो मेरा मतलब यह है कि जब कोई चीज आए, जब कोई टर्म आए तो उस टर्म को हम अच्छे से इलोबरेट कर दे और उसका हम एक पॉइंट आपके सामने में रख दे। अब जब मैंने आपको यहाँ पे एक पॉइंट रख दिया, क्या पॉइंट रख दिया कि भाई देखो जो अष्ट चंद्रगुप्त के दरबार में जो नवरत्न रहते थे उसमें सबसे इंपॉर्टेंट कौन था, सबसे इंपॉर्टेंट उसमें कालिदास था, ठीक है। अब मेरा ये पॉइंट है कि भाई देखो आ, क्या बोलते हैं, अकबर के दरबार में भी नवरत्न रहते उसमें सबसे इंपॉर्टेंट कौन है, सबसे इंपॉर्टेंट बीरबल है, ठीक है। उसके बाद अगला मेरा पॉइंट है कि भाई अष्ट प्रधान जो शिवाजी का पूरा आठ अधिकारियों का एक ग्रुप था उसमें सबसे प्रधान अधिकारी कौन थे, तो पेशवा थे। अब मगर अगला क्वेश्चन है कि जो अष्ट दिग्गज हुआ करते थे वो किसके दरबार में, तो कृष्णदेव राय के दरबार में, कृष्णदेव राय। और वो उनके सबसे ज्यादा प्रमुख जो अधिकारी थे या सबसे प्रमुख जो थे कौन थे, तेनाली रामन थे। तेनाली रमन का एग्जाम्पल आपने कहानी बहुत बार सुना होगा तेनाली रमन का, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंट है जिसको आप अच्छे तरीके से समझिएगा, ठीक है ना। और सिक्कों के बारे में जो बात किया, चलिए तो फिर से बताऊं, इनके दरबार में नवरत्न रहते थे जिसमें कौन कौन है, देखें कालिदास, धन्वंतरी, छनपक, शंकु, अमर सिंह, बराहमिहिर, वररुचि, बेताल भट्ट, घटकर्पर। कालिदास एक महान राइटर थे, एक महान राइटर कालिदास थे, महान राइटर। आप जानते हैं कालिदास की किताबों का नाम भी मैं आपको बता दूंगा। धन्वंतरी एक महान चिकित्सक थे, महान चिकित्सक, चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में रहते थे धन्वंतरी, महान चिकित्सक। धन्वंतरी के ऊपर में आप जानते हैं कि अवार्ड वगैरह भी दिया जाता है। शंकु आर्किटेक्ट थे, आर्किटेक्ट शंकु, आर्किटेक्चर समझते हैं ना। अमर सिंह अमर कोश का स्थापना किया था, विश्वकोश था अमर कोश, शब्दों को जैसे लेक्सिकोग्राफर था जिसको बोलते हैं हिंदी में डिक्शनरी का को कंपाइल करने वाला। इसको वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन पूछते हैं एसएससी में, लेक्सिकोग्राफर बोलते हैं। वन वर्ड जो who compiled words is called lexicographer, ठीक है। तो वो लेक्सिकोग्राफर थे अमर सिंह के, किताब का नाम है अमरकोश। बराहमिहिर एक महान खगोलज्ञ थे, आर्यभट्ट भी महान खगोलज्ञ थे, बराहमिहिर महान खगोलज्ञ थे। बेताल भट्ट जादूगर थे, बेताल भट्ट क्या थे? जादूगर थे। तो ये कुछ कुछ बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो यहाँ पे ध्यान में रखिएगा। आ, क्या बोलते हैं, बेताल पचीसी वगैरह नाम सुना होगा, तो ये यहाँ पे बेताल पचीसी का जो विक्रम है, विक्रम है वो चंद्रगुप्त द्वितीय है, क्योंकि चूंकि उनको विक्रमादित्य कहा जाता था तो इसलिए वो विक्रमादित्य है। तो बेताल पचीसी का विक्रम विक्रमादित्य है, ठीक है ना। इस बात को भी ध्यान में आप रखिएगा, आपने बेताल पचीसी जरूर पढ़ा होगा। तो जो नवरत्न है इसको ध्यान में रखिएगा। नवरत्न के बहुत सारे नाम आपने सुना भी नहीं होगा, मैं जानता हूं। न शंकु आपने सुना होगा, न छनपक सुना होगा, न आपने घटपरकर सुना होगा, न वररुचि सुना होगा, ये सब नहीं सुना गया। आर्यभट्ट इनके समय थे लेकिन इनके दरबारी नहीं थे, इस बात को याद रखिएगा कि आर्यभट्ट इनके समय थे लेकिन इनके दरबारी नहीं थे, इस बात को याद रखिएगा। आगे हम आर्यभट्ट के बारे में बात कर लेंगे। चलिए, चंद्रगुप्त द्वितीय का दूसरा नाम है देवगुप्त, देवराज परम भागवत। ये क्वेश्चन एग्जाम में आया है परम भागवत से। चूंकि भागवत वंश के इस समय बड़ा डेवलपमेंट हुआ था, तो ये भी पॉइंट आप याद रखिएगा कि भागवत वंश का सबसे ज्यादा डेवलपमेंट कहाँ हुआ था, तो गुप्त डायनेस्टी के समय हुआ था। गुप्तों के समय में भागवत वंश का डेवलपमेंट हुआ था, ये बात भी आप याद में रखेंगे। तो मैंने नवरत्न की बात यहाँ पे कर लिया है, आप भी नवरत्न को एक बार ध्यान रखिएगा, इंग्लिश में भी लिखा हुआ है, आपको पीडीएफ भी मिल जाएगा। चलिए, Gupta Dynasty के समय में हम लोग बात करते हैं कुमार गुप्त। कुमार गुप्त से एग्जाम में क्वेश्चन बहुत बार पूछे हैं, बड़ा इंपॉर्टेंट है, वीवीआई है, और एक ही क्वेश्चन पूछे हैं एमवीवीआई। वो क्या क्वेश्चन पूछे हैं कि नालंदा महाविहार जो बिहार में है, नालंदा महाविहार जो बिहार में है, बिहार राज्य में नालंदा जिला में नालंदा महाविहार है और उसकी स्थापना कुमार गुप्त ने किया था। और विहार क्या होता है? बौद्ध भिक्षुओं के रहने का स्थान, बौद्ध भिक्षुओं का रेसिडेंस होता है विहार, और इसी विहार से बिहार राज्य का नाम बिहार पड़ा। ये बात याद रखिएगा, क्योंकि हमारे यहाँ व को ब ही बोला जाता है। मेरा नाम विकास है, मेरा नाम क्या है? विकास, लेकिन हमको बोला क्या जाता है वहां पे? विकास। तो इस व से क्या हो गया? ब। तो विहार से क्या हो गया? बिहार, याद रखिएगा। तो इसी बिहार पे हमारा राज्य यानी कि बिहार जो भारत का एक राज्य है, हमारा बोलते हैं क्योंकि मैं वहां से हूं, तो ये नाम क्या पड़ा? बिहार पड़ा।
ठीक है, समझ में आ रहा है ना? खोपड़िया खुला हुआ है ना, तो खोपड़िया खोल के समझना। तो ये बात आप ध्यान में रखिएगा, ये बात मैंने आपको बताया। तो नालंदा महाविहार की स्थापना किसने किया था? कुमार कुमार गुप्त ने। कई बार एग्जाम का क्वेश्चन पूछा हुआ है। चलिए स्कंद गुप्त, स्कंद गुप्त का एक पॉइंट है जिसके बारे में बताया कि इसने हूनों को पराजित किया था। ये एग्जाम्पल एग्जाम में कई बार पूछा है, बीपीएससी में भी पूछा है, एसएससी में भी पूछा है, ठीक है, कई बार पूछा है। हूनों को पराजित किया था स्कंद गुप्त ने। ये क्वेश्चन एग्जाम में कई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। और चूंकि previous year question paper repeat होता है तो इसलिए हम इस इन चीज़ों को अच्छे तरीके से बात कर रहे हैं। चलिए स्कंद गुप्त, अब यहाँ पे है सुदर्शन झील का इसने मरम्मत करवाया था। तो जरा सुदर्शन झील से हम एक बात आपसे बात कर ले कि सुदर्शन झील का निर्माण किसने करवाया था। तो सुदर्शन झील का निर्माण करवाया था चंद्रगुप्त मौर्य ने। कहाँ पे? गुजरात में। और सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार किसने करवाया था? तो शक शासक रुद्रदामन ने और स्कंदगुप्त ने भी। तो स्कंदगुप्त ने भी मरम्मत करवाया था और रुद्रदामन ने भी सुदर्शन झील का निर्माण करवाया था या मरम्मत करवाया था। ये बात को याद रखिएगा। अगर मैं यहाँ पे सुदर्शन झील से लिख दूं कुछ बातें तो आपको लिख देता हूं, ठीक है, मैं लिखता हूं सुदर्शन झील, ठीक है, कहां? गुजरात में। निर्माण किसने करवाया था? चंद्रगुप्त मौर्य। दरअसल चंद्रगुप्त मौर्य का जो राज्यपाल था उसने करवाया था चंद्रगुप्त मौर्य के समय में। जीर्णोद्धार किसने करवाया? जीर्णोद्धार किसने करवाया? किसने? अभी किसका नाम था? स्कंद गुप्त, स्कंद गुप्त। और, और दूसरा है जिससे क्वेश्चन एग्जाम में पूछा है, इससे क्वेश्चन कम पूछा है, जो दूसरा नाम लिखेंगे उससे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा वो है आ, मैंने क्या बताया? शक शासक रुद्रदामन, रुद्रदामन ने जीर्णोद्धार करवाया था। किसका? सुदर्शन झील का, और चंद्रगुप्त मौर्य के समय बना था। देखिए कब बना और कब यहाँ पे जीर्णोद्धार है, तो यही बात याद में रखिएगा। चलिए, तो ये एक पॉइंट ध्यान रखिएगा स्कंदगुप्त के बारे में है जो हमने यहाँ पे लिखा, हूनों को पराजित किया था। और स्कंदगुप्त के बारे में भीतरी अभिलेख में चर्चा है, भीतरी अभिलेख, और भीतरी अभिलेख जो है ना ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। चलिए आगे बात करते हैं। स्कंदगुप्त के बाद गुप्त वंश बिल्कुल बिखर गया है, यही बात मैंने लिखा कि स्कंदगुप्त के बाद गुप्त वंश बड़ा पतन की अवस्था में चला गया और उसके बाद जो गुप्त शासक हुए बस नाम मात्र के शासक हुए और Gupta Dynasty सिमट करके बहुत ज़्यादा सिमट गया। और गुप्तों के पतन के साथ ही पाटलिपुत्र का भी पतन होना शुरू हो जाता है, यानी पाटलिपुत्र अब इंपॉर्टेंट जो एक आ, क्या बोलते हैं व्यापार के हिसाब से और प्रशासन के हिसाब से स्थान रखता था पूरे भारत में, वो अब पतन की अवस्था में। और आज तक आप जान रहे हैं कि पाटलिपुत्र का स्थान बहुत बेहतर नहीं है। हालांकि बिहार जैसे राज्य की राजधानी है और बिहार को जनसंख्या की दृष्टि से बड़ा राज्य माना जाता है, बिहार को बड़े राज्यों में गिनती है, लेकिन पाटलिपुत्र का वो स्थान अभी भारत में नहीं है जो स्थान मौर्यों से लेकर के और गुप्तों तक हुआ करता था पाटलिपुत्र का। और गुप्तों के बाद जितने भी शासक हुए उस समय पाटलिपुत्र का स्थान गौण ही रहा, महत्वहीन ही रहा पाटलिपुत्र का, जिसको आज पटना के नाम से आप जानते हैं। चलिए ठीक है, इस वंश का अंतिम शासक विष्णुगुप्त है। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिया जाता है, तो इस बात को ध्यान में रखिएगा कि Gupta Dynasty का अंतिम शासक कौन है, विष्णुगुप्त है। ये बात आप ध्यान रखिएगा, नीचे लिखा हुआ है रेड कलर में। तो Gupta Dynasty के बारे में हमने शासनों के बारे में बात कर लिया, यानी शासकों के बारे में बात कर लिया। अब देखते हैं Gupta Dynasty के बारे में आगे कुछ कुछ पॉइंट जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले हमने कालिदास के बारे में बात किया, तो कालिदास के कुछ किताबों के बारे में बात कर लेते हैं जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसने ऋतु संहार, मेघदूतम और कुमार संभवम, रघुवंशम ये किताब लिखे हैं। ध्यान रखिएगा, कुमार संभवम, मेघदूतम। अब ये सब आप पढ़ेंगे ना तो आपको बहुत मजा आएगा। मेघदूतम में आ, कहानी है एक हस्बैंड और वाइफ का। हस्बैंड मतलब जो मेघदूतम में जो नायक होते हैं वो माली होते हैं और वो उनका काम है कुबेर को हर रोज़ जो है ना कुछ फूल पहुंचाना। एक दिन नई नई शादी हुई थी तो अपने वाइफ से, यहाँ पे ध्यान रखिएगा मैं कुछ बातें बताता हूँ आपको, नई नई शादी हुई थी तो अपने वाइफ को एक फूल दे देता है और एक फूल देने के बाद कुबेर के पास कम फूल पहुंचा, गिनती के फूल होते थे तो कम पहुंचा, तो कुबेर और या फिर जो, जो जिस देवता के लिए वो फूल लेके जाते थे उन्होंने एक सज़ा दिया कि अब पहले कारण पूछा कि फूल कम क्यों है, तो उन्होंने कहा कि मैंने वाइफ को दे दिया, क्योंकि वाइफ से बहुत मोहब्बत करते थे वो, तो उन्होंने सज़ा दिया कि आपने एक फूल हमें कम दिया है और इसके सज़ा के तौर पे आपको आपके वाइफ से छः महीने के दूरी, मतलब दोनों को छः महीने के लिए दोनों को अलग कर दिया। तो इस छः महीने में जो दोनों ने बिताया है अपना समय, यही पूरा मेघदूतम है। यानी कि मेघ को, क्लाउड को, जिसको बादल बोलते हैं, क्लाउड को इन्होंने अपना क्या बनाया, साथी बनाया, संबदिया बनाया और अपनी बात, यानी कि जो नायक है अपनी बात का, क्लाउड को कहता है कि जाके नायिका को कहो कि हम तुम्हारे वियोग में कैसे हैं, और नायिका भी क्लाउड को कहती है कि जाके नायक को कहो कि हम तुम्हारे वियोग में कैसे हैं। तो ये जो हस्बैंड और वाइफ के बीच में जो ट्रांसफ़र है बातों का, वो क्लाउड कराते हैं और वही मेघदूत है, क्योंकि क्लाउड को अपना दूत बना लेते हैं, संबदिया बना लेते हैं। कौन? मेघदूत के नायक और नायिका जो हस्बैंड और वाइफ रहते हैं, जो बीच में उनके बीच में दूरी बढ़ जाती है, और इसी के ऊपर में पूरा का पूरा मेघदूत है। तो जो क्लाउड से चीज़ों को डाउनलोड करने की कहानी है, ये कालिदास ने पता नहीं कितने साल पहले कह दिया था। हालांकि मैं इसे टेक्निकली नहीं प्रूव करना चाहता हूं कि मैं बड़ा, मैं ना अंधभक्त वाली बात नहीं है, मैं बस आपको मेघदूत का जो पूरा का पूरा आ, आ, सार है वो बताने की कोशिश किया कि किस तरीके से मेघ को यानी बादल को अपना दूत बना करके अपनी बातों को अपनी नायिका तक पहुंचाने का कोशिश करता है नायक, और ठीक उसी तरीके से नायिका करता है नायक तक पहुंचाने की बात अपनी। तो दोनों ये जो संबंधों में जो दूरी आ गई थी इसको लेकर के मेघदूत का पूरा का पूरा कहानी है। तो उसी तरीके से कुमार संभवम में और रघुवंशम में भी उसी तरीके से कहानी है, भगवान को लेकर के इसमें कहानी है कुमार संभवम में भगवान शंकर के लेकर के, ठीक है, भगवान शंकर और सती और पार्वती के बीच में। अभिज्ञान शाकुंतलम में यह भी बड़ा इंपॉर्टेंट नाटक है जिसमें राजा दुष्यंत और शकुंतला की प्रेम कहानी है, जिसमें दुष्यंत जाते हैं जंगल में और वो शकुंतला को देखते हैं और शकुंतला की जो खूबसूरती है उस पर मुग्ध हो जाते हैं। फिर दुष्यंत और शकुंतला के बीच में आ, आ, प्रेम संबंध भी बनते हैं और उस संबंध के परिणाम स्वरूप एक बच्चा जन्म लेता है जिसका नाम होता है भरत, और जिसके नाम पे आगे चल करके हमारे देश का नाम पड़ा भारत। ऐसा अभिज्ञान शाकुंतलम में लिखा हुआ उनका कहना है, ठीक है। चूंकि आप जानते हैं कि जो अगर ऋग्वेद पढ़ेंगे तो उसमें एक भरत कबीला हुआ करता था और उसी भरत कबीले के नाम पे इस देश का नाम पड़ा भारत, अकॉर्डिंग टू ऋग्वेद, जो पूरा का पूरा कबीलाई जीवन था। लेकिन अभिज्ञान शाकुंतलम के हिसाब से भरत जो बच्चा था वो बड़ा हुआ, तो हो सकता है कि भरत बच्चा बड़ा हुआ, उसने अपना एक पूरा का पूरा साम्राज्य बनाया और उसमें भारत नाम दिया। तो अभिज्ञान शाकुंतलम में राजा दुष्यंत और शकुंतला की प्रेम कहानी है। यह भी अद्भुत है किस तरीके से अंगूठी का खो जाना, अंगूठी का मिलना, और फिर शकुंतला का दुष्यंत के पास जाना, दुष्यंत का नहीं पहुँच पहचान पाना, फिर बाद में पहचानना, अपनी गलतियों का एहसास होना, भरत का जन्म लेना, तो ये सारा कहानी चल रहा था अभिज्ञान शाकुंतलम में। मालविका अग्निमित्रम में जैसा कि हमने बताया कि शुंग वंश का अग्निमित्र शासक था, यानी कि राजकुमार था, और मालविका के साथ उनका प्रेम संबंध था, और प्रेम संबंध के साथ साथ शादी यानी कि दोनों का चर्चा कालिदास ने अपने मालविका अग्निमित्रम में किया है। विक्रम उर्वशीयम, फिर से विक्रम एक शासक है और उर्वशी, तो ये पूरा का पूरा जो कालिदास का नाटक है बड़ा इंपॉर्टेंट है। कोई कोई किताब आप लेकर पढ़िए। अभिज्ञान शाकुंतलम के बारे में मैं स्पेशल बात कर दूं, वह इसलिए क्योंकि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अभिज्ञान शाकुंतलम इंपॉर्टेंट है। ये भारत का पहला टेक्स्ट बुक है, फर्स्ट पहला किताब है जिसका अनुवाद दूसरे भाषा में हुआ, जिसका अनुवाद किया गया, अनुवाद किया गया खास करके पश्चिमी भाषा में, यानी इससे पहले किसी किताब का अनुवाद नहीं हुआ था। अभिज्ञान शाकुंतलम का इंपॉर्टेंस आप इसी से लगा सकते हैं। और आज अनुवादित किताब आपको मिल जाएगा अभिज्ञान शाकुंतलम, पढ़िए। मतलब मैं देखो ये बात बताते हैं, आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से तो पढ़ना ही है, सब कुछ करना है, लेकिन आप अपने लिए कुछ समय निकालिए, फिल्म देख लीजिए, फिल्म देख लीजिए, और थोड़ा सा दिल्ली से आऊँ तो फिल्म फिल्म वहाँ बोलते हैं ना, तो फिल्म देख लीजिए, आप अपने दोस्तों के साथ बात कीजिए, अपने फैमिली में बात कीजिए, और फिर पढ़ाई भी कीजिए, छः सात घंटा पढ़ाई भी कीजिए, आठ घंटा पढ़ाई भी कीजिए। समय मिले अगर आप अपने सब्जेक्ट के पढ़ने से ऊब चुके हैं तब अभिज्ञान शाकुंतलम जैसे किताबें पढ़िए, क्या बोलते हैं, प्रेमचंद्र के गोदान पढ़िए, बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रेमचंद्र का कफन पढ़िए, या फिर जो क्या बोलते हैं ढाई दिन का जो आषाढ़ का दिन है हरिश्चंद्र का, वो पढ़िए। और फिर एक फणीश्वरनाथ रेणु की किताब है वो पढ़िए। तो ये सारे ऐसे ऐसे किताबें हैं जो बड़ा इंपॉर्टेंट है, उसको आप पढ़िए, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं हम लोग। आर्यभट्ट महान गणितज्ञ और खगोलज्ञ थे, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है और इनके किताब का नाम भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। आर्यभट्टियम उनके किताब का नाम है और इसमें उन्होंने पहली बार ये वर्णन कर दिया था कि पृथ्वी गोल है और अपनी धुरी पे घूमती है, आर्यभट्टियम में। लेकिन आर्यभट्ट दरबारी नहीं थे, लेकिन एक महान थे जो गुप्ता गुप्त वंश के समकालीन थे, ये बात याद रखिएगा। महान गणितज्ञ और खगोलज्ञ थे। कहते हैं कि जीरो इन्होंने ही दिया था, जीरो की शुरुआत इन्होंने ही की थी, जीरो एक जो अंक है वो इन्होंने ही दिया था। तो खगोलज्ञ है, आर्यभट्टियम इनके किताब का नाम है, ये बात आप ध्यान रखिएगा। बराहमिहिर भी एक महान ज्योतिषाचार्य है और खगोलज्ञ है, इनके किताब का नाम पंच सिद्धांतिका है, ये भी एग्जाम का क्वेश्चन है। ज्योतिषाचार्य और खगोलज्ञ भी है, ठीक है। तो इनके पंच सिद्धांतिका, ब्रह्म संहिता, बृह संहिता, ये भी इनके किताब का नाम है। पंच सिद्धांतिका से एग्जाम का क्वेश्चन आया है, इसको आप बिल्कुल भी इग्नोर ना करेंगे। नागार्जुन रसायन के प्रमुख ज्ञाता थे नागार्जुन, और धन्वंतरी आयुर्वेद के प्रसिद्ध विद्वान थे, यानी कि आयुर्वेदाचार्य थे, यानी डॉक्टर थे। ये बात हमने पहले भी कर लिया था, लेकिन आर्यभट्ट के बारे में और कालिदास के बारे में जो कुछ किताबों का नाम बताया वो बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको आप ध्यान में रखेंगे। चलिए आगे बात करते हैं गुप्तों के समय में। तो गुप्तों के समय में अजंता के कुछ गुफाओं का निर्माण किया गया। हालांकि अजंता के और एलोरा के कुछ गुफाओं का निर्माण आप जानते हैं राष्ट्रकूटों के समय में हुआ था, ठीक है। लेकिन पॉइंट यहाँ पर यह है कि यहाँ से एग्जाम के क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि इसका स्पेसिफिकेशन क्या है। तो अजंता की गुफा का महाराष्ट्र में है पहला, एलोरा भी महाराष्ट्र में, अजंता और एलोरा जिसको आप बोल देते हैं। अजंता गुफा में जो चित्रकला है वो मरनासन राजकुमारी के चित्र सबसे इंपॉर्टेंट है, जो कि उच्च वर्ग की संपन्नता को दिखाता है। तो मरनासन राजकुमारी के चित्र बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। और इसमें जो इंपॉर्टेंस है, इसकी जो फीचर्स है अजंता का, वो है गौतम बुद्ध और उसके पिछले जन्मों की घटनाएं, यानी कि जातक कथाओं की घटनाएं, जातक कथाओं। और आप जानते हैं कि जातक कथा क्या है, बुद्ध टेक्स्ट है, बुद्धिस्ट टेक्स्ट है, जिसमें भगवान बुद्ध के पिछले जन्म की कहानी है। एलोरा की गुफा में हिंदू, बौद्ध और जैन सभी धर्मों से जुड़ी हुई पॉइंट है एलोरा की गुफा में, ये बात हमने आपको बताया और सिक्कों के बारे में हमने आपको बताया था। अगला पॉइंट यहाँ पे गुप्त वंश से ही है। भानुगुप्त जो गुप्त वंश का एक राजा हुआ करता था, उसके अभिलेख का नाम है एरन अभिलेख, और एरन अभिलेख में सबसे पहले सती होने का प्रमाण मिला है और ये एम वी वी आई है, ठीक है। इसमें एक ब्राह्मण के वाइफ का सती होने का प्रमाण मिला है, सॉरी एक बनिए के वाइफ का सती होने का प्रमाण मिला है, इसको एक बार देख लीजिएगा। लेकिन भानुगुप्त के एरन अभिलेख से पहली बार सती होने का प्रमाण मिला है, सती प्रथा का प्रमाण मिला है, जिसमें हम लिख सकते हैं सती प्रथा।
अगर बर्तनी में कोई गलती हो तो माफ कर दीजिएगा, उसको आप सुधार लीजिएगा। तो सती प्रथा का प्रमाण मिला है भानुगुप्त के एरन अभिलेख से। और चूंकि आप जानते हैं कि सती प्रथा भी हमारे पास है नहीं, लेकिन सती प्रथा को एबोलिश करने का, यानी कि इसको किसने खत्म किया, तो आ, हमारे यहाँ है राजा राम मोहन राय। राजा राम मोहन राय ने सती प्रथा को समाप्त किया और इस समय गवर्नर जनरल था William Bentinck, William Bentinck, William Bentinck. तो ये दोनों सती प्रथा को समाप्त करने में बड़ा योगदान देते हैं, सती प्रथा को समाप्त करने में। और सती प्रथा का पहला प्रमाण कहां से मिलता है? भानुगुप्त के एरन अभिलेख से। राजा राम मोहन राय को राजा का उपाधि अकबर तृतीय ने दिया था या अकबर द्वितीय ने, अकबर द्वितीय ने राजा का उपाधि दिया था। राजा राम मोहन राय को राजा का उपाधि अकबर द्वितीय ने दिया था, ठीक है। और विलियम बेंटिंक पहले सॉरी गवर्नर जनरल भारत का जनरल, ठीक है, यह बात याद रखिएगा। चलिए, सोने के सिक्कों सबसे ज्यादा किसने जारी किया? गुप्ता ने, ये बात हमने आपको बता दिया। और सोने के सिक्कों को क्या कहा जाता था? दिनार, ये भी बात बता दिया। और चांदी के सिक्कों को रूपक कहा जाता था, ये भी बात हमने गुप्ता के बारे में आपको बता दिया। तो इसके बारे में ज्यादा चर्चा करना हमको जरूरत नहीं है, ये बात आप ध्यान में रखिएगा। तो हम लोगों ने गुप्ता के बारे में बात कर लिया। अब हम एक और पॉइंट, एक और राजाओं के बारे में बात करते हैं, हर्ष, ठीक है। तो हर्ष के बारे में हम अभी बात करेंगे। तो अब हम लोग बात कर रहे हैं vardhan dynasty के बारे में, vardhan dynasty के बारे में, जिसमें हर्षवर्धन सबसे इंपॉर्टेंट राजा है और ये हर्षवर्धन का पूरा का पूरा साम्राज्य है जो कि आप मैप पे देख रहे हैं। मैप लगाना इसलिए ज़रूरी हो जाता है ताकि एक बार आप देख लें कि हर्षवर्धन का साम्राज्य क्या है। आपको पीडीएफ में भी इसी तरीके से मिल जाएगा, तो इससे क्या होगा कि आपको पढ़ने में आसानी हो जाएगा, कम से कम देखें तो कहाँ तक ये फैला हुआ था, ठीक है। इसके फैलाव को देखें तो हम यहाँ देख रहे हैं कि, ठीक है, इसके फैलाव को देखें तो यहाँ पे देख रहे हैं कि गुजरात से लेकर के बंगाल तक फैला हुआ है, मध्य भारत के थोड़े से इलाका है और पश्चिम में यहाँ पे लगभग पंजाब हरियाणा तक का क्षेत्र तक फैला हुआ है, यानी एक सिमटा हुआ है। बेसिकली ये हरियाणा के ही रहने वाले थे, हरियाणा के थानेश्वर का, जिसके बारे में हम लोग बात करेंगे। और गुप्तों के सामंत थे, गुप्त वंश के ये सामंत थे। आगे चल करके ये महान साम्राज्य का निर्माण करने में अपना आ, आ, सफल हो जाते हैं कि महान साम्राज्य का निर्माण करते हैं। वही बात हमें बताया कि वर्धन वंश या इसे पुष्पभूति वंश भी कहते हैं, क्योंकि इसके फाउंडर कौन है? पुष्पभूति। ये गुप्तों के सामंत थे, जो बात हमने आपको पहले बताया। और इसकी आरंभिक राजधानी हरियाणा के थानेसर था। हरियाणा का क्या था? थानेसर। तो वहीं के ये रहने वाले थे, ठीक है। और इस वंश की सबसे प्रमुख जानकारी आपको बाणभट्ट से मिलेगा, बाणभट्ट के हर्षचरित्र से। चूंकि हर्षवर्धन के दरबारी थे बाणभट्ट, तो हम हर्षवर्धन जब पढ़ेंगे तो बाणभट्ट ऑटोमेटिक हमको पढ़ना पड़ जाएगा, हमको ऑटोमेटिक पढ़ना ही पड़ेगा हर्षवर्धन।
ठीक है, चलो चलिए हम लोग बात करते हैं हर्षवर्धन शिलादित्य। इसको शिलादित्य भी कहा जाता है, इसका टाइम पीरियड एग्जाम का क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और इसे अंतिम हिंदू राजा भी कहा जाता है हर्षवर्धन को। क्या कहा जाता है? अंतिम हिंदू राजा। कुछ लोग ना है ना हेमू को अंतिम हिंदू राजा कह देते हैं, हेमू को, लेकिन नहीं, ये एग्जाम का क्वेश्चन बना है तो इसको ध्यान रखिएगा। तो हर्षवर्धन शिलादित्य टाइम पीरियड 606 से 647 है। जन्म हुआ है 590 ईस्वी में। एग्जाम का क्वेश्चन बिल्कुल नहीं बनेगा और बनेगा भी तो बहुत परेशान करने वाला है। पिता का नाम एग्जाम का क्वेश्चन है प्रभाकर वर्धन है पिता का वंश नाम, और इस वंश का सबसे महान शासक था हर्षवर्धन। ठीक है, हर्षवर्धन ने अपनी राजधानी थानेसर से कहां बनाया? कन्नौज। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि आरंभिक राजधानी, तो आप क्या लिखेंगे? थानेसर। या आप क्या टिक करेंगे? थानेसर। ठीक है, vardhan dynasty का, vardhan dynasty का फाउंडर कौन है? vardhan dynasty के फाउंडर है पुष्पभूति, और इसे पुष्पभूति डायनेस्टी भी कहा जाता है। बाद में ट्रांसफर कहाँ किया? कन्नौज। कन्नौज इसको ट्रांसफर किया। ठीक है, चलिए अब अगला पॉइंट है कि इसके दरबार में ह्वेनसांग आया था, ह्वेनसांग आया था इसके दरबार में। और मैंने आपको क्या बताया था कि चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में कौन आया था? फाह्यान। तो ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा है कि फाह्यान, मैं यहाँ पे फाह्यान लिख दूं, फाह्यान चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में और ह्वेनसांग हर्ष के दरबार में। ये बात भी आप ध्यान में रखिएगा। अंतिम हिंदू सम्राट कहा गया है, ये बात तो मैंने आपको बता दिया। हाँ, फाह्यान के किताब का नाम एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, सी यू की है, वीवीआई है, ये भी वीवीआई है। ठीक है, फाह्यान के किताब का नाम क्या है? सी यू की, सॉरी ह्वेनसांग का किताब का नाम है सी यू की, ह्वेनसांग का, फाह्यान का नहीं। और हर्ष ने, हर्ष भी एक राइटर था, हर्ष भी, और उसने तीन किताब लिखे थे, एग्जाम के पॉइंट से बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार क्वेश्चन पूछा है, प्रियदर्शिका, रत्नावली और नागानंद। हर्ष के तीन किताब है, प्रियदर्शिका, रत्नावली, नागानंद। यहाँ से एग्जाम के क्वेश्चन पूछ के आपको कंफ्यूज करेंगे। क्या कंफ्यूज करेगा कि इनमें से कौन सा हर्ष का किताब है? प्रियदर्शिका, सॉरी हर्ष का किताब नहीं है, प्रियदर्शिका, रत्नावली, नागानंद और हर्षचरित्र। और हर्षचरित्र हर्ष का किताब नहीं है। या फिर प्रियदर्शिका, रत्नावली, नागानंद, कादम्बरी, चार दे देगा और पूछेगा कौन हर्ष का किताब नहीं है, तो कादम्बरी हर्ष का किताब नहीं है, क्योंकि हर्ष के दरबार में रहते थे बाणभट्ट, और बाणभट्ट के दो किताब बड़े इंपॉर्टेंट है जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है, वो है कादम्बरी और हर्षचरित्र। ये बात भी मैंने आपको बताया कि बाणभट्ट इनके दरबारी कवि थे और इनके दो किताब बड़ा इंपॉर्टेंट है, that is Kadambari और हर्षचरित्र। इनके दो किताब बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बात को ध्यान में रखिएगा। आपसे किसी तरीके के क्वेश्चन बना करके गलती करवा देगा आपसे, और आपको गलती नहीं करना है। मतलब चिड़िया बहेलिया आएगा, दाना डालेगा, जाल डालेगा, हमें फंसाएगा और फंसना नहीं है। तो ये बहेलिया है, ये दोनों, और आपको फंसाएगा। बहेलिया कौन है? एग्जामिनर। और ये दाना है और आप है कबूतर, आपको चाहेगा फंसाना और आपको फंसना नहीं है, क्योंकि मैं यहाँ पे आपका मार्गदर्शक हूँ जो आपको समझा रहा हूँ कि किस तरीके से आपको फंसाने की कोशिश करेगा। चलिए ठीक है, आगे बात करते हैं। हर्ष ने महाराजा धीराज परम भट्टारक जैसी उपाधियां धारण की, ये बात भी हो सकता है एग्जाम में क्वेश्चन पूछे, नहीं भी पूछ सकता है, कोई दिक्कत नहीं है हर्षवर्धन के बारे में। हर्षवर्धन के बारे में अगला पॉइंट यहाँ पे देखते हैं क्या है हर्षवर्धन के बारे में, कि हर्षवर्धन का शशांक, शशांक के बारे में बात करते हैं। गौर नरेश शशांक और पुलकेशिन द्वितीय से हर्ष का प्रतिद्वंदी था। क्या था ये भी बताते हैं। देखिए पूरी कहानी को अच्छे समझिएगा। शशांक गौड़ का रहने वाला था, एग्जाम का क्वेश्चन यहीं से पूछ लेता है पहले। शशांक कहाँ के रहने वाला था? गौड़ का रहने वाला था, यानी बंगाल। गौड़ कहाँ? बंगाल। जो भी बात मैं लिखता हूं ना, जैसा कि मैंने आपको बताया, उसका मतलब होता है कि वो बात मैंने आपको नोट्स में नहीं दिया है, तो ठीक है। तो शशांक कहाँ के रहने वाला था? बंगाल का शशांक, गौर नरेश शशांक। तो शशांक ने क्या किया था कि हर्ष के बहन के हस्बैंड को उसको मार दिया था और उसकी बहन जो है ना वो आत्महत्या करने के लिए जंगल में चली गई थी। तो हर्ष ने क्या किया कि अपने प्रभावती गुप्त, आ, बाद में बात करेंगे, रुक जाइए। तो हर्ष ने क्या किया था, राजश्री, ठीक है। तो हर्ष ने क्या किया था, राजश्री, प्रभावती गुप्त नहीं, वो तो Gupta Dynasty का था। तो हर्ष ने क्या किया था कि अपनी बहन को बचाया और शशांक चूंकि जो उसके बहनोई को यानी हर्ष के बहन के हस्बैंड को मारा था, तो शशांक से बदला भी लेना चाहा, लेकिन हर्ष और शशांक की प्रतिद्वंदिता चलती रही तब तक जब तक कि शशांक मर नहीं गया, यानी शशांक की मृत्यु नहीं हो गई। अब अगला पॉइंट यहाँ पर यह है, जो शशांक से क्वेश्चन पूछा है कि बोधि वृक्ष को किसने कटवाया था। बोधि वृक्ष का मतलब यह होता है कि जिस वो वृक्ष के नीचे, जिस पीपल पेड़ के नीचे भगवान बुद्ध ने अपनी ज्ञान की प्राप्ति की थी, ओरिजिनली उस वृक्ष को किसने कटवा दिया था? शशांक ने कटवा दिया था। ये बात आप ध्यान में रखिएगा, यानी कि शशांक बिहार तक आक्रमण करता है और बोधि वृक्ष को कटवा देता है। तो शशांक के बारे में दो तीन पॉइंट है जो बड़ा इंपॉर्टेंट है। पहला पॉइंट यह है कि यह गौड़ का राजा था, गौड़ नरेश शशांक गौड़ का राजा था, यानी बंगाल का राजा था, बंगाल का हो गया एक। दूसरा पॉइंट है कि हर्षवर्धन, हर्षवर्धन के साथ के साथ क्या था इसका, दुश्मनी था, यानी कि दुश्मनी था। तीसरा पॉइंट जो ये अब ये एग्जाम का पॉइंट है, ये भी एग्जाम का पॉइंट है, वो क्या है कि बोधि वृक्ष को कटवा दिया था। बोधि वृक्ष, बोधि वृक्ष को क्या करवा दिया, कटवा दिया था, कटवा दिया था। तीसरा और चौथा पॉइंट है, यह भी एग्जाम का क्वेश्चन है, वो ये है कि शैव मतावलंबी था, शैव धर्म को मानता था, शैव धर्म या शैव मत, मत को मानता था।
शैव मत को मानता था, बौद्ध धर्म का बहुत बड़ा दुश्मन था शशांक, ये बात आप ध्यान रखिएगा। इसने बोधि वृक्ष को ही कटवा दिया था शशांक ने, ठीक है। तो शशांक एग्जाम में क्वेश्चन बन जाता है दो हिसाब से, शैव धर्म को मानता था पहला हिसाब, गौड़ नरेश था तो ये गौड़ नरेश था, और बोधि वृक्ष को क्या किया था, कटवा दिया था। और ये दोनों तीनों क्वेश्चन एग्जाम में मोस्ट वीवीआई है शशांक के बारे में, ठीक है। तो शशांक के बारे में बात कर लिए, अब बात करते हैं किसके बारे में, पुलकेशिन द्वितीय। तो पुलकेशिन द्वितीय क्या था, चालुक्य शासक था पुलकेशिन द्वितीय। और हर्षवर्धन अपने साम्राज्य के विस्तार जब करते हुए नीचे की तरफ बढ़ रहा था, और पुलकेशिन द्वितीय भी अपने वंश का यानी चालुक्य वंश का महान शासक था, तो वो भी अपने साम्राज्य के विस्तार के लिए नॉर्थ की तरफ चल रहा था। तो बीच में नर्मदा नदी के आसपास दोनों के बीच में लड़ाई होती है और यहाँ हर्षवर्धन हार जाता है पुलकेशिन से। और ये पॉइंट आप ध्यान में रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, इस बात को ध्यान में रखिएगा, क्योंकि पुलकेशिन द्वितीय का एग्जाम में क्वेश्चन कई बार पूछा है कि हर्षवर्धन को किसने हराया था, तो पुलकेशिन द्वितीय ने हराया था। ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा है, ठीक है। कहाँ हराया था, नर्मदा नदी के किनारे, ये भी बात याद रखिएगा। नर्मदा नदी यहाँ पे लिखा हुआ मैंने नर्मदा नदी के किनारे, तो ये भी बात आप ध्यान में रखेंगे कि दोनों में जो साम्राज्य विस्तार का एक होड़ था, उस होड़ के कारण नर्मदा नदी के किनारे दोनों के बीच में लड़ाई हुई थी, जिसमें पुलकेशिन द्वितीय जो चालुक्य वंश के थे उसने किसको हरा दिया था, हर्षवर्धन को हरा दिया था, ये बात याद रखिएगा। इत्सिंग जो भारत आया था छह सौ इकहत्तर सात सौ पाँच ईस्वी के बीच में भारत में रहा था इत्सिंग। तो अगर आपसे टाइम पीरियड के हिसाब से भी भारत में पूछ ले, टाइम पीरियड के हिसाब से, देखो जब भी बोर्ड पे आता हूं तो समझ लो कि कुछ मैं एग्जाम का इंपॉर्टेंट काम करने आ रहा हूं, तो टाइम पीरियड के हिसाब से भी पूछ ले तो आपको सबसे पहले फायान कहना है कि सबसे पहले कौन आया था, फायान, ठीक है। उसके बाद कौन आया था, ह्वेन सांग, उसके बाद कौन आया था, इत्सिंग। अगर आप इसके क्रम को भी याद रख लेना कि सबसे पहले यह था पहला, दूसरे में यह आया था और तीसरे में, ठीक है, भारत आने के क्रम का, तो उसी क्रम से आपके एग्जाम के क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे, टाइम पीरियड याद रखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन फायान किसके समय आया था, चंद्रगुप्त द्वितीय, ह्वेनसांग, हर्ष और इत्सिंग के शासक का नहीं नाम, लेकिन भारत इसने आया था, ठीक है। चलिए, तो इत्सिंग इस समय आया था। पुलकेशिन द्वितीय का ऐहोल अभिलेख, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, और इसी अभिलेख में आ, आ, क्या बोलते हैं, हर्ष के हारने का वर्णन है इसी अभिलेख में, ठीक है, हर्ष के हारने का वर्णन है पुलकेशिन द्वितीय के अभिलेख में, मतलब ऐहोल अभिलेख में। चलिए, दंडिन एक लेखक है और इसके किताब का नाम है दस कुमार चरित्र, ठीक है। इसके बारे, इससे भी हर्ष कुमार, हर्ष के बारे में बात मिलता है, जानकारी मिलती है, दंडिन दस कुमार चरित्र।
और है हर्ष भी शैव संप्रदाय को मानने वाला था, हर्ष भी, लेकिन शशांक के साथ इसका दुश्मनी था। क्यों था यह भी बात आप ध्यान में रखिएगा। और ह्वेनसांग से प्रभावित होकर के इसने भी बौद्ध संगीति करवाया था। तो कभी-कभी एग्जाम में पांचवी बौद्ध संगीति के बारे में क्वेश्चन पूछ लिया था, पूछ लिया जाता है, तो वो हर्ष ने करवाया था पांचवी बौद्ध संगति कन्नौज में। कहाँ करवाया था? कन्नौज में। तो फिफ्थ बौद्ध संगति हर्ष ने कन्नौज में करवाया था, ये बात आप ध्यान में रखिएगा। हर्ष के बारे में हमने आपसे बात कर लिया। तो अगर बौद्ध संगति को अगर मैं एक बार फिर से आपका रिवीजन करवा दूं, ठीक है, चलते चलते बौद्ध संगति को अगर रिवीजन करवा दूं, तो पहला किसने करवाया? राजा और स्थान, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा। पांचवा ऑप्शनल है, ठीक है। कलर चेंज, पहला का राजा, पहला का राजा कौन होगा? अजात शत्रु। दूसरा का राजा, दूसरा का राजा कौन होगा? कालाशोक, काला शोक, ठीक है, काला अशोक। तीसरा का अशोक, चौथा का कनिष्क और पांचवा का हर्ष, ठीक है। स्थान, पहला का स्थान, स्थान का कलर दूसरा लेता हूं, ठीक है, स्थान का कलर दूसरा लिया मैं। पहला का स्थान राजगिरी, दूसरा का स्थान वैशाली, तीसरे का स्थान पाटलिपुत्र, चौथे का स्थान कुंडलवन और पांचवें का स्थान कन्नौज, ठीक है। तो ये बौद्ध संगति है, है ना। चलिए, तो हम लोगों ने प्राचीन भारत में हर्ष तक की बात कर लिया है और यहाँ पे प्राचीन भारत के एक छोटा सा सेगमेंट और आएगा जो नॉर्मली हम लोग छोटे-छोटे जो राजवंश है उसके बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पे इस क्लास को हम रोकते हैं, आगे हम नेक्स्ट वीडियो में छोटे-छोटे राजवंश के बारे में बात करेंगे। छोटा सा वीडियो होगा, उसके बारे में थोड़ा जल्दी से बात करके फिर हम मध्यकालीन भारत की तरफ प्रवेश कर जाएंगे। एग्जाम का क्वेश्चन बनाइए, बिल्कुल सॉल्व होगा, नहीं होगा तो आप कमेंट जरूर कीजिएगा, कमेंट करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो thank you, thank you very much.